गुड इवनिंग आज हमारे साथ है Darshan भाई और Pravin भाई सूरत से, जो GoDiam Pvt Ltd और शिवम एक्सपोर्ट्स, ये दोनों फर्म के ओनर्स डायरेक्टर्स हैं। और आज हम ये पॉडकास्ट का मोटो ये है कि आपकी तरफ ऐसे क्वेश्चंस और आंसर्स प्रेजेंट करें जेम्स एंड ज्वेलरी इंडस्ट्री के रिगार्डिंग, जो शायद एक नए एंटरप्रेन्योर और एक ऐसा एंटरप्रेन्योर जो एक्सपोर्ट्स की तरफ अपने business को लेना चाहता है जेम्स एंड ज्वेलरी इंडस्ट्रीज़ में। तो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है ये सेशन, ये पॉडकास्ट, और हम आशा रखते हैं हमारे दोनों स्पेशल गेस्ट की ओर से हम मैक्सिमम business क्वेश्चन सॉल्व कर सके। तो चलिए शुरू करते हैं Darshan जी से। Darshan जी, आप अपना शुरुआत से हमें थोड़ा आपका जर्नी बताइए। आप, आपका पेरेंट्स वगैरह कहाँ से बिलोंग करते थे और आपका नेटिव कहाँ से है वगैरह।
Thank you first of all. मेरा नाम Darshan अशोक भाई सवानी है, मेरे फादर का नाम अशोक भाई सवानी। हम भावनगर से बिलोंग करते हैं। बेसिकली मेरे फादर डायमंड मर्चेंट थे जो ब्रोकरिंग का काम करते थे। तो हमने जो शिवम export है वो 2017 से स्टार्ट किया। मेरा 2012 से ये ज्वेलरी फील्ड में एक्सपीरियंस है और मतलब ये शिवम export ये स्टार्टेड फ्रॉम 2017।
और Pravin भाई, आपकी शुरुआत कैसे हुई?
अच्छा अमित भाई, मैंने मेरा विलेज गांव में, कालसारी गांव में, विसावदर तालुका, जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट में मेरा गांव है। मेरा फादर फार्मर था। मैंने 2001 से मेरा गांव छोड़ा और 2001 से मैं सूरत में आया। 2001 से लेकर 2008 में श्री स्वामीनारायण गुरुकुल में पढ़ रहा था, स्वामी जी के साथ गुरुकुल में। और ट्वेल्थ के बाद मैंने डिसाइड किया था कि ट्वेल्थ के बाद मैं मेरी फ़ीस और मेरा जितना भी खर्चा होता है बाहर का, वो मैं अपने आप मेरी जिम्मेदारी से मैं निभाऊंगा। तो मैंने ट्वेल्थ के बाद मैंने कभी मैं घर से पैसा नहीं मंगवाया। मैं ट्वेल्थ के बाद जॉब कर रहा था और मैंने 2017 में मेरा business रन किया शिवम export का।
हम्म।
वो आज मैं सक्सेसफुली रन कर रहा हूँ।
तो आपने शुरुआत 2017 में डायमंड के साथ की थी।
यस।
तो डायमंड में आपका पहला जो एक्सपीरियंस था वो ग्रेडिंग के रिगार्डिंग होगा मेरे ख्याल से,
नहीं, 2017 से हमने सेल स्टार्ट किया
डायमंड का।
हर डायमंड का।
और फिर Darshan भाई, ये ज्वेलरी की तरफ आपका रुख कैसे बढ़ा? मतलब ऐसी क्या इनसाइट इंफॉर्मेशन आपको मिली, या तो फिर आपको अंदर से क्या ऐसी स्फूर्णा आई कि आपको लगा कि अब हम ज्वेलरी की ओर आगे बढ़ते हैं?
Actually see diamond jewellery diamond field से जुड़े हुए थे Pravin भाई, तो हमने एक, एक इनिशिएट लिया कि चलो ज्वेलरी स्टार्ट करते हैं। राइट नाउ वर्ल्ड की डिमांड है और हर किसी की ज्वेलरी में। सी लूज डायमंड तो कहीं पे पहना नहीं जाता। यस। आफ्टर तो ज्वेलरी बनेगी, तो वो मैन्युफैक्चरिंग करना थिंक किया, मैं स्टार्ट किया ज्वेलरी।
तो Darshan भाई, आपकी पढ़ाई कहाँ से हुई थी? आप, आपका, आपका मुझे एजुकेशन बैकग्राउंड थोड़ा बताइए कि आप कहाँ पे पढ़े थे और आप गुजराती मीडियम से थे, इंग्लिश मीडियम, क्योंकि आप काफ़ी countries में घूम चुके हो, काफ़ी बायर्स के साथ बात करते हो, तो वो आपका बैकग्राउंड गुजराती से था, आप गांव में पढ़े थे, सिटी में पढ़े थे, और एजुकेशन डिग्री वगैरह क्या थी?
यस, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली।
एक्चुअली मेरा बॉर्न बॉटअप है भावनगर में हुआ है प्रॉपर। 2007 तक हम भावनगर में ही थे। आफ्टर हम लोग 2008 में यहाँ पे सूरत पे शिफ्ट हुए। पढ़ाई की बात करें तो मेरी पढ़ाई प्लस टू तक थी। Due to financial issues whatever, सीधी बात है, आगे उसमें बढ़ना नहीं चाहता था, लेकिन एक फोकस था चलो एक business करना है। सो पहले वही थिंग से हम आगे बढ़ते रहे। तो पढ़ाई तक प्लस टू, बाद में नहीं की।
अच्छा, एक जनरल सवाल केयूर मुझे ये हो रहा है कि आप लोगों ने डायमंड इंडस्ट्री के साथ जो business की शुरुआत की, उसके पहले आपका कोई एक्सपीरियंस और कोई business के साथ रहा था प्रवीण भाई? जैसे कि और कोई business आपने ट्राई किया हो और उस वक्त वो परफॉर्म नहीं हुआ और फिर आपने सोचा हो कि डायमंड में आते हैं, या तो फिर ऐसा है कि आपके फादर इस business में थे और इसकी बदौलत आप यहाँ पे आए, या तो आपको ऐसा लगा कि आपके फ्रेंड सर्कल में डायमंड के रिगार्डिंग कुछ बातचीत हुई एंड आपको ये business अट्रैक्ट किया गया, या तो business ने आपको अट्रैक्ट किया, ऐसा कुछ?
उसमें ऐसा है कि मुझे पहले से मैंने बताया कि मुझे एंटरप्रेन्योर एक साहस की वृत्ति थी। तो मैंने पहला मेरा business स्टार्ट किया था ट्वेल्थ के बाद। मैंने एक जो काइट का काइट का एक स्टॉल किया था।
हाँ।
तो वो मैं पंद्रह सौ रुपया का इन्वेस्टमेंट किया था। मैं और मेरे एक दोस्त ने फेस्टिवल के टाइम पे काइट का स्टॉल रखा और उसमें हमने विन विन सिचुएशन का प्रॉफिट नहीं किया था, लेकिन जितना स्टॉक किया था उतना सेल हुआ।
एब्सोल्युटली।
तो वहाँ से मेरी जर्नी स्टार्ट हुई एंटरप्रेन्योर की कि एक, एक मुझे कॉन्फिडेंस आया हाँ।
कि हम भी ये कर सकते हैं।
और मैंने
मेरे ख्याल से हर एक गुजराती का आ, ये शुरुआत यहीं से होता है, काइट का स्टॉल करो, उसमें पार्टनरशिप करो और वहाँ से शुरुआत करो।
यस यस, मैंने भी पार्टनरशिप किया था और इन्वेस्टमेंट किया वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का।
हाँ।
उसमें से हमने सक्सेसफुली सेल किया। तो वहाँ से मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ा कि मैं कर सकता हूँ। जब मैंने मेरे स्टार्ट किया 2017 में business, तो पहले से डिसाइड किया था कि हम फाइन घर से कोई फाइनेंस नहीं लाएंगे, हम हमारे दम पे ही हमारे दम पे ही हम इन्वेस्ट करेंगे, वहाँ से हम धंधा बढ़ाएगा। तो हमने ऑर्डर लेने का चालू किया।
प्रवीण भाई, उस समय आपकी एज क्या थी जब आप ये पहला एंटरप्रेन्योर आपका एक्सपीरियंस हुआ था? काइट स्टॉल चलिए ले लेते हैं, तो तब तब आपकी उम्र क्या थी?
तब मेरी उम्र एटीन ईयर थी।
जैसे गुजराती लोग बहुत ही अर्ली
स्टेज में, हाँ बिल्कुल। और ये सेम सवाल आपको भी लागू होता है Darshan भाई, क्योंकि आ, मुझे पता है कि आपकी एज बहुत कम है और आपने बहुत ज़्यादा अपनी एज से ज़्यादा एक्सपीरियंस business को दिया हुआ है या तो business से लिया हुआ है। तो आपने जब एंटरप्रेन्योर की शुरुआत की तो आ, आपका क्या एज था और उस वक्त आपके दिमाग में क्या था?
और अभी आज दिसंबर 2023 में आपकी एज क्या है?
फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में मेरी एज ट्वेंटी नाइन है। एक्चुअली मैंने प्लस टू फिर एक्चुअली मैं टेंथ के वेकेशन में भी जॉब करता था डायमंड्स में।
सुपर।
प्लस टू मतलब बारह तक, बारह।
बारह के पहले भी था, जो दसवीं का वेकेशन होता है हमारे यहाँ में, तो उसमें भी मैं जॉब करता था। कहीं पे डायमंड्स का हो गया, अकाउंट्स के लिए, वर्क के लिए, कोई डेटा एंट्रीज के लिए।
अच्छा, मतलब टेंथ, टेंथ आजू बाजू।
एग्जैक्ट हाँ, एक्चुअली वहाँ से मैंने जॉब स्टार्ट की। टेंथ में जॉब करता था मैं, इतने एक्चुअली पढ़ाई में तो इंटरेस्ट था नहीं।
और कहाँ पे, मतलब यहाँ सूरत सिटी?
मैं एग्जैक्टली सूरत पे, भावनगर से यहाँ पे शिफ्ट हुआ। बाद में कहीं ना कहीं ये अकाउंट्स वगैरह का जॉब मिल जाए डेटा एंट्रीज के लिए, तो वगैरह मैं करता। लाइक मेरा जॉब का इन शॉर्ट में करियर स्टार्ट हुआ दस के बाद, दसवीं में। तो इलेवन ट्वेल्व किया, ट्वेल्व के बाद भी वेकेशन में ये सब डायमंड रिगार्डिंग चालू था मेरा जॉब। एक कोई कंपनी में अकाउंट्स का काम कर रहा था। फिर मुझे एक अपॉर्चुनिटी आई कंपनी में जॉब करने की ज्वेलरी में, तो वहाँ से मैंने इन शॉर्ट में ज्वेलरी फील्ड का करियर मेरा उधर से स्टार्ट टू थाउजेंड ट्वेल्व।
अच्छा, आपकी कंपनी के बारे में बातचीत कर रहे हैं तो आपके मुंह से सुनना चाहेंगे कि अभी आपकी कंपनी का दिसंबर 2023 के हिसाब से अगर गिने तो ये फाइनेंशियल ईयर के हिसाब से कितना टर्नओवर होगा?
आप अभी करंटली ये ईयर में हमारा करीब करीब पंद्रह से बीस करोड़ का टर्नओवर है।
My God, that's yes, that's
GoDiam Pvt Ltd.
पंद्रह।
that's a commendable commendable thing.
मतलब उनतीस साल की उम्र में बंदा इतनी टर्नओवर कर रहा है इंटरनेशनल business में और जेम्स एंड ज्वेलरी में सूरत में बैठ के।
बंदा yes, absolutely absolutely. So so we can we can predict that कि भाई इंडिया का फ्यूचर बहुत ब्राइट है, बहुत यंगस्टर लोगों के हाथ में। So definitely we are seeing a very huge future ahead. अच्छा, एक और uh, बात uh, जब यहाँ से निकली है तो आप दोनों पार्टनर्स हो, ये पार्टनरशिप की शुरुआत कैसे हुई? आप दोनों ने एक दूसरे को चूज़ किया है एज अ पार्टनर, तो ऐसे क्या दिमाग में आया था? कुछ ऐसा देखा होगा ना आपने एक दूसरे में, क्योंकि हम देख रहे हैं कि आप बहुत सारे टाइम से साथ में हैं और एक ट्यूनिंग के साथ business कर रहे हैं, तो ऐसे क्या पैरामीटर थे? प्रवीण भाई आपसे शुरू करते हैं।
अच्छा, मैं और Darshan भाई एक कंपनी में था, वो मैं मार्केटिंग में था और वो अकाउंट्स में था।
हाँ,
तो मेरी मुलाकात पहले चेन्नई में हुई थी, एक दो बार मिले थे।
अच्छा,
फिर मैंने डिसाइड किया था अभी मुझे सर्विस नहीं करना है और मुझे मेरा प्राइवेट business करना है।
हाँ,
तो मैंने मेरा प्राइवेट business स्टार्ट किया 2017 में।
हम्म,
तो एक दिन रात को मैंने Darshan भाई को मैसेज किया, भाई कैसे हो, क्या है, क्या कर रहा है। तो उसने मेरे मेरे को बोला मैंने जॉब छोड़ दिया है और मैं अभी नया कुछ प्लानिंग कर रहा हूँ। तो मैंने उसको बोला कल ऑफिस पे आइए, कुछ मिलते बैठते बात करते।
हाँ,
तो Darshan भाई दूसरे दिन आया, मैंने उसको अपॉर्चुनिटी दिया कि मैं ऐसा ऐसा business स्टार्ट किया है मेरा खुद का, अगर तेरे को इंटरेस्ट है साथ मिलके तो हम बड़ा business कर सकते हैं।
हम्म, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली,
तो वो भी इंटरेस्टेड हो गया।
हम्म,
तो हमने स्टार्ट किया जगह फाइंड करने का, फिर ऑफिस किया, फिर आगे ऑर्डर लेने के लिए मार्केट में निकले, तो वैसे वैसे ऑर्डर आने लगा।
हम्म, और वहाँ से शुरुआत हुई है आपकी। Darshan भाई, आपने प्रवीण भाई को सिलेक्ट किया तो उसके पहले आपके दिमाग में कुछ था, क्योंकि उनका एक्सपीरियंस डायमंड में था, मेरे ख्याल से आपका ज्वेलरी के रिगार्डिंग एक्सपीरियंस रहा है।
और आप दोनों पार्टनर्स में एज डिफरेंस कितना है?
आप काफ़ी अनुभवी थे और आपने एक यंग टैलेंट को अपना पार्टनर बनाया, तो एज डिफरेंस है कितना एक्चुअली अभी?
एट ईयर्स है।
एट इयर्स, ओके ओके। मतलब आपका थर्टी सेवन ईयर्स है, इनका ट्वेंटी नाइन है, बट फिर भी it is a young team only, no but obvious. Darshan भाई?
ओके, एक्चुअली Pravin भाई का जो एक्सपीरियंस था वो मैन्युफैक्चरिंग के रिगार्डिंग था, और डायमंड्स में एक्सपर्टाइज था।
हम्म।
तो basically jewellery main thing manufacturing तो करवाना है, मैन्युफैक्चरिंग के लिए डायमंड्स नहीं रहता है, तो डेफिनेटली वो दोनों की एक्सपर्टीज थी। और काफ़ी टाइम से मैं इंडिया के साउथ इंडिया में था, तो फिर उधर काफ़ी सारे कनेक्शन थे, क्लाइंट्स वगैरह, तो एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से किया कि मैन्युफैक्चरिंग और डायमंड्स एक्सपर्टीज मेरे साइड से रहेगी और मार्केटिंग डिपार्टमेंट आप मैनेज करो, वो हिसाब से हमारी पार्टनरशिप।
अच्छा, एक बात मैं यहाँ पे ज़रूर बोलना चाहूँगा, लोग जनरली बोलते हैं कि गुजराती अपना घर नहीं छोड़ते, बट ये हमारे सामने एग्जाम्पल है कि इन लोगों ने चेन्नई में एक साथ काम किया था और वहाँ से एक दूसरे के इंट्रोडक्शन से शुरुआत हुई और फिर अपना business बढ़ा किया। तो आफ्टर ऑल होम टाउन में आके ही आपने अपने business को बढ़ाया, so that's a really commendable thing. एक और बात, uh, आप पिछले मेरे ख्याल से छः सात सालों से पार्टनर्स हैं, यस? ये पार्टनरशिप के दौरान कभी आपके बीच में कोई तनाव क्रिएट हुआ किसी चीज़ों को लेके, आपको लगा हो कि यहाँ पे कुछ ब्रेकअप हो सकता है? क्योंकि देखिए, ये सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि आज की डेट में बहुत सारे एंटरप्रेन्योर्स अकेले business startup करना चाहेंगे ना, तो उनको बहुत सारी दिक्कतें आ सकती है। तो ज़्यादातर ये सोचते हैं कि हम जुड़ के काम करें। तो आप, आपके बीच में एज डिफरेंस भी है, हो सकता है कि सोच में भी डिफरेंस हो, और कई बार ऐसा भी हुआ होगा कि कोई चीज़ को लेके शायद तकरार भी हुआ हो। तो ऐसी सिचुएशन को आपने मैनेज कैसे किया है? पहले तो ये हुआ है कि नहीं, नहीं हुआ है तो बहुत वेल एंड गुड है, लेकिन हुआ है तो सिचुएशन को कैसे हैंडल किया है? क्योंकि individual thought and I think maturity इसमें बहुत काम करती है। सो हम ये सुनना चाहेंगे बिल्कुल।
बी ऑथेंटिक, अभी तक ऐसा कुछ हुआ नहीं, दोनों के बीच में अभी तकरार हुई नहीं, क्योंकि हम दोनों की अंडरस्टैंडिंग अच्छी है।
चलो, that's that's a too good thing.
कोई मेरा डिसीजन होता तो एग्री होता है, उसका डिसीजन होता है तो मैं एग्री होता हूँ, और हमारा दोनों का विजन कंपनी के लिए रहता है एनी टाइम। तो बी ऑथेंटिक, अभी तक ऐसा कुछ हुआ नहीं और हम फ्यूचर में भी ऐसा नहीं होता है।
Absolutely, ये मैं आशा रखता हूँ बिल्कुल।
लाइक मेजर जो आप बता रहे हैं वो सिचुएशन वहाँ तक आ जाए डेफिनेट। सी कोई जनरल इश्यू तो होने वाली है डेफिनेटली, छोटे मोटे चीज़ें अंडरस्टैंडिंग की बात है, राइट? वो मैं किस वे से सोचता हूँ एटलीस्ट वो एक्सप्लेन कर दूँ फिर टू बी सॉर्ट है।
अच्छा, ए, एक इसी बात को लेके जो मेरा तजुर्बा रहा है business को लेके, मैं उनके रिगार्डिंग कुछ आ, आ, कहना चाहूँगा कि जनरली क्या होता है कि जब दो पार्टनर्स होते हैं ना, या तो मल्टीपल पार्टनर्स, तो क्या होता है कि पार्टनर्स जो होते हैं उन सबका अपना एक एक्सपर्टीज होता है।
जिनकी जो एक्सपर्टीज़ है उनको अगर वो काम करने दिया जाए तो वो उसमें बहुत अच्छे से परफॉर्म करके रिजल्ट निकाल सकते हैं। सो, मुझे लगता है कि आप लोगों में भी ये अंडरस्टैंडिंग है कि भाई Darshan भाई का जो एक्सपर्टीज़ है वो काम वो करेंगे, उसमें कोई दखलगिरी आप नहीं देंगे, और जिस काम के अंदर Pravin भाई का एक्सपर्टीज़ है उसमें Darshan भाई कुछ नहीं बोलेंगे। ठीक है, आपका जो एक्सपर्टीज़ है वो आप संभालो, मेरे को उससे लेना देना नहीं है, अपने को अपना कंपनी प्रॉफिट में कैसे जाए उनके साथ अपने को लेना देना है खास तौर पर।
एग्जैक्टली।
तो इनिशियल स्टेज में जब ये पार्टनरशिप business होते हैं तो कॉन्फ्लिक्ट होती है थोड़ी बहुत, क्योंकि उस टाइम पे इतना कैश इनफ्लो कैश आउटफ्लो का काफ़ी दिक्कत रहता है। कंपनी अभी शायद प्रॉफिटेबल ना हो या नील चल रहा हो प्रॉफिट रेशियो, तो ऑब्वियसली उस समय पे म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग काम करती है, लेकिन क्या चीज़ है कि कंपनी को मैनेज भी तो साथों साथ करना होता है और अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो ये ऐसी सिचुएशन कभी आई है शुरुआत के फेज़ में जब आपने startup किया था, तो कैश फ्लो वगैरह का और उस समय पे कोई ऐसे डिसीजन जो लेने हो बहुत इंपॉर्टेंट हो, but due to some reasons आप ना ले पाए हो या फिर डिसएग्री करना पड़ा हो आप एक
क्योंकि हम जानते हैं कि आपकी दो कंपनीज चल रही है, एक आपका यूनिट एस में भी है और एक यूनिट डी टी ए एरिया में भी है। तो एस में जब आपने यूनिट ओपन किया तब भी आपको इन्वेस्टमेंट लगा होगा, जब आपने डी टी ए में ओपन किया तो भी बहुत सारा इन्वेस्टमेंट लगा होगा। सो, ऐसे केस में पर्टिकुलरली हम जानना चाहेंगे कि जब आपने इन्वेस्टमेंट किया और जब पर्टिकुलर business को रन करते हुए आपको छः से सात साल हुए, तो क्या उसमें कभी कैश फ्लो को लेकर दिक्कत आई है? अगर मान लीजिए कि आपको रिक्वायरमेंट के मुताबिक जो भी इन्वेस्टमेंट करना था वो आपके पास नहीं था, तो आपने उसके लिए क्या सॉल्यूशन निकाला, खास तौर के कैश फ्लो को लेके?
तो स्टार्टिंग के पॉइंट पे कैश फ्लो का इश्यू रहता था, ऑर्डर्स आते थे, कैश फ्लो का सिचुएशन नहीं था, लेकिन हमारे मार्केट में वैल्यू अच्छी थी और मार्केट में हमने रिलेशन अच्छा बनाया था, तो हमको क्रेडिट पे माल मिलता थे और हमें हमको फाइनेंस भी मिलती थी, तो फाइनेंस हम मार्केट से लेके हम ऑर्डर फुलफिल करते थे।
अच्छा, सुपर।
स्टार्टिंग में फेज था, अभी राइट now इतना कोई नहीं है कैश फ्लो।
फिर अपनी ही प्रॉफिट में से आपने बाकी का जो यूनिट है वो ओपन किया एंड उसी के साथ आप आगे बढ़े। That's a great thing,
और मेन थिंग अभी हमारी दोनों कंपनी जीरो डेप्ट पे चल रही है, कोई भी लोन नहीं, सिंगल रुपीज़ की भी लोन नहीं चल रही है।
that's what we have to learn from you, because जब आप business के अंदर एंटर होते हो तो आपको ये पैरामीटर भी फोकस करने होते हैं कि आप जितना अर्न कर रहे हो उसी को मैनेज करते हुए आप आगे के प्लान्स करो। ऐसा नहीं है कि हम लॉन्ग टर्म नहीं देख रहे हैं, लॉन्ग टर्म देख रहे हैं, लेकिन हमारी करंट सिचुएशन को ध्यान में रख के लॉन्ग टर्म देख रहे हैं।
उसमें मेन थिंग अमित भाई, हमने फाइनेंस मैनेजमेंट में बहुत फोकस किया था। किसी का टाइम पे पेमेंट, किसी का जो टाइम कमिटमेंट दिया, वर्ड दिया, वही टाइम पे हम पेमेंट करते थे।
तो हमारा एक इम्प्रेशन हुआ था मार्केट।
आपके आपके सप्लायर के दिमाग में कि भैया एक बार इन्होंने बोला है कि एक महीने में पेमेंट करेंगे तो वो करेंगे, तो दूसरी बार अगर मान लो कि आपको माल चाहिए तो विदाउट हेजिटेशन वो आपको देते हैं।
लेकिन ये चीज़ ना देखो, नए startups नए एंटरप्रेन्योर्स को ना ये मुश्किल वाली चीज़ है। अभी प्रवीण भाई ने बताया कि उनको क्रेडिट पे माल मिलता था, उनकी कुछ रेपो थी, हिस्ट्री थी मार्केट में सप्लायर्स के साथ। तो अब नया बंदा जो आ रहा है जेम्स एंड ज्वेलरी फील्ड में, उसको तो कौन जानता है, उसको कोई, उसको तो कैश बन ही करना पड़ेगा, कैश पे ही माल लेना पड़ेगा वगैरह। तो क्या लगता है आपको, मतलब उनको ये फेज़ में कितना दिक्कत होगा?
सी ये फील्ड ऐसी है तो दिक्कत होना। Actually first of all to be authentic, हमने जब स्टार्ट की पार्टनरशिप fifty one thousand fifty one thousand लेके बैठे थे, स्टार्ट किया माना।
अच्छा।
देन हमने मार्केट से रिलेशन से मेन थी रिलेशन से लोन लेके बाद में वो कैश ऐसे तो क्रेडिट मतलब वो लोन लिया, बाद में धीरे धीरे क्रेडिट पहले कैश में स्टार्ट किया business, देन थोड़ी थोड़ी क्रेडिट होती गई क्लाइंट।
मुझे लगता है कि ये मेरे ख्याल से इंडिविजुअल एंटरप्रेन्योर्स अपने लेवल पे उसको सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि देखिए मार्केट में सप्लायर्स तो बहुत सारे हैं। अगर बंदा काम करने के लिए रेडी हो, अपना वो डेडिकेशन खुद से दिखाए कि भाई मैं ये करना चाहता हूँ, मेरा ये प्लान है, आप मुझे अगर इसमें हेल्प करते हैं तो आई कैन डू समथिंग, तो मेरे ख्याल से वो कैश फ्लो का जो दिक्कत है वो इनिशियल बेस पे हम रिजॉल्व कर सकते हैं।
उसका एक रियल एग्जांपल मैं देना चाहता हूँ। जब मैंने मेरा business स्टार्ट किया 2017, तो उसके पहले तीन साल मैंने डिले किया मेरा business के फाइनेंस की वजह से।
हाँ।
मेरा दिमाग में था कि डायमंड इंडस्ट्री में फाइनेंस बहुत लगता है, तो मेरे पास फाइनेंस मेरा फादर का था, लेकिन मैंने पहले से डिसाइड किया था मैं business मेरा मेरे पैसा से स्टार्ट करूँगा।
हाँ।
तो मैंने डिले किया कि फाइनेंस नहीं है, पहले इकट्ठा करूँ फिर धंधा करूँगा।
हम्म।
जब मैंने business स्टार्ट किया तब रियलाइज हुआ कि फाइनेंस से business नहीं चलता है, एक रिलेशन से business चलता है, अपना ट्रांजैक्शन से business चलता है।
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली
तो जैसा Darshan भाई ने बताया कि मैं रियलिटी के फिफ्टी वन थाउजेंड से हमने business स्टार्ट किया था, वो भी fifty thousand one fifty one thousand मैंने एच डी एफ सी के क्रेडिट कार्ड से लिया था।
<laughs>
वहाँ पे एक ऑप्शन आता था जंबो लोन का, तो जंबो लोन पे मैंने फिफ्टी वन थाउजेंड का लोन लेके business
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल
देखिए ये एक प्राइम एग्जांपल है कि आप बिल्कुल ग्राउंड लेवल से इतना बड़ा business शुरू कर सकते हो। और ये कौन से साल की बात है जब आपने वो प्राइम लोन ली?
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली
2017, कोरोना से दो साल तीन साल पहले, और आज ये स्टेज पे इतना ग्रो किया, दैट इज
पहले की बात है।
दोनों कंपनी मिला के ट्वेंटी फाइव शेयर का हमारा टर्नओवर है।
Superb, it's a really commendable thing.
वही वही वही।
तो मैं नए एंटरप्रेन्योर का एक ही बात बोलना चाहता हूँ कि finance is not matter, your relation and your transaction is very matter.
Absolutely. Absolutely. आपके जो प्लान है अगर वो एकदम स्मूथ है, अगर आप उनके ऊपर कॉन्फिडेंट हैं, तो बट ऑब्वियस मार्केट आपके ऊपर ट्रस्ट करेगा, उसमें कोई बड़ा बात नहीं। आ, ये आप Jewellery business के अंदर एंटर हुए, आ, आपने इसके बारे में सोचा और आपने इस business को अडॉप्ट किया। तो इसके पीछे ऐसा कोई लुक्रेटिव स्टोरी है क्या जहाँ पे आपको ऐसा लगा हो कि चलो Jewellery business के अंदर जाते हैं? लाइक like, आप ज्वेलरी फ़ील्ड से ही थे बट फिर भी कोई ऐसे लुक्रेटिव पॉइंट्स जिन जिनकी बदौलत आपने ये इंडस्ट्री को चूज किया हो?
कोई कोई रिलेटिव हो, कोई फ्रेंड हो जो ऑलरेडी ये business में हो, मतलब क्या ऐसा दिखा कि आप Jewellery business को ही चूज़ किया? इतने सारे business है और जो भी शायद बहुत मिनिमम इन्वेस्टमेंट से शुरू हो सकते थे, तो आपको ज्वेलरी में ही किक कैसे मिला?
बट ऑब्वियस है 2012 टू 2016 तक मैं वो फील्ड में था, तो, तो कोई भी न्यू इंडस्ट्री में जाने के लिए एटलीस्ट मेरे को तीन चार साल का एक्सपीरियंस
ऑब्वियसली यस, एक हज़ार दिन चाहिए नियम।
तो बेटर है एटलीस्ट वो जो एक्सपीरियंस है तो वो कहीं पे काम पे लगे वो तो यूटिलाइज हो सकता है।
एब्सोल्युटली।
That's why and definitely ये ग्रोइंग इंडस्ट्री।
अच्छा, तो इसके पीछे ऐसा नहीं था कि ज्वेलरी इंडस्ट्री में पैसा भी है तो अपना ये business चूज करते हैं
वो थिंकिंग एक्सपीरियंस था तो उसमें ही जाता है, आगे बढ़ता है वो एटलीस्ट वो टाइम को तो ज़ीरो नहीं करता है ना।
और और फिर आप Jewellery business के साथ कनेक्ट तो हो गए।
इसमें ना एक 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 मैं आपको रोकना चाहूँगा।
हाँ।
देखो, बहुत लर्निंग वाली बात है यहाँ पे न्यू एंटरप्रेन्योर्स के लिए। आ, जनाब का एक्सपीरियंस था डायमंड में थोड़ा, और तीन साल चार साल तक अगर आप किसी business को ऑलरेडी एक्सपीरियंस कर चुके हो, फिर नए एंटरप्रेन्योर्स क्या गलती करते हैं कि वो जंप कर लेते हैं दूसरे, जब उसको उसमें दिखता नहीं है ना इतना प्रॉफिट वगैरह या फिर ग्रोथ, तो जंप करके पूरा नया इंडस्ट्री पकड़ लेते हैं।
हाँ। हाँ। एब्सोल्युटली।
और आपने कहा कि वो एक्सपीरियंस ज़ीरो हो जाता है। तो ये देखो, अगर आपका एक्सपीरियंस दो साल तीन साल एक हज़ार दिन आपने किसी business में दिए हैं तो उसको ऐसे इतनी जल्दी छोड़ मत दीजिए। ये एक हम किसी को मैसेज दे सकते हैं ये चीज़।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। ये ये बहुत ही अच्छी बात बोली केयूर आपने। ये मुझे भी पर्सनली फील होता है कि हम अगर हम अपने फादर को देखें जो आ, कुछ भी नहीं था और सिटीज़ के अंदर आए और फिर उन्होंने अपनी शुरुआत की, तो they have given their hundred percent to their own business और ओन जॉब्स फर्स्ट। उसका जो एक्सपीरियंस रहा उसी को ध्यान में रखते हुए उन्होंने कुछ startup किया, बहुत पेशेंस के साथ अपने business को डेवलप किया और फिर जाके कोई एक लेवल पे पहुंचे। आज क्या होता है कि यंगस्टर को सारी चीज़ें रातों रात चाहिए, उनको लगता है कि सफलता तुरंत मिलनी चाहिए, मेरे पास आईफोन होना चाहिए, मेरे पास अच्छी गाड़ियाँ होनी चाहिए, एंड they want that कि भाई अगर कोई business के अंदर एक एक साल डेढ़ साल में सफलता नहीं मिलती तो आप जंप कर लो। बट ये बिल्कुल नहीं होता। मुझे लगता है कि ये पास्ट एक्सपीरियंस जो है वही एक्सपीरियंस आज की जनरेशन को भी समझना बहुत ज़रूरी है कि जब हम business को देख रहे हो तो उसके अंदर एक्सपर्टीज़ का बहुत महत्व होता है। आपका जब तक एक्सपर्टीज़ नहीं बनता ना किसी सब्जेक्ट के ऊपर, तब तक आप उसके अंदर से आउटपुट नहीं निकाल सकते। ये मुझे पर्सनली लगता है। प्रवीण भाई, आप क्या कहते हैं इसके बारे में?
यस अमित भाई, जो डायमंड इंडस्ट्री है और ज्वेलरी इंडस्ट्री है उसमें जितना एक्सपीरियंस है वही मेन चीज़ होती है, क्योंकि अलग हर साल कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस मिलता है, लर्निंग मिलता है।
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली।
तो जितना बंदा एक्सपीरियंस वाला है तो उसको उसके लिए हेल्पफुल रहेगा उसके business
बिल्कुल। Darshan भाई, एक्सपर्टीज के बारे में आप क्या कहेंगे? क्योंकि एक्सपर्टीज मुझे हमेशा अट्रैक्ट करता है ये वर्ड, क्योंकि आपकी लाइफ में कोई एक चीज़ के ऊपर तो आपका एक्सपर्टीज होना चाहिए। अगर एक्सपर्टीज है ना तो कहीं ना कहीं आप वो एक्सपर्टीज को लेके ना अपना business डेफिनेटली बड़ा कर सकते हैं। क्या कहेंगे Darshan भाई?
डेफिनेटली आपने जैसे बात की एक्सपीरियंस, सी कोई बंदे का कोई भी एक फील्ड में एक्सपीरियंस तो डेफिनेटली वो एक्सपर्टाइज हो जाएगा। वो डेली रूटीन में मतलब वही काम करना है। सपोज मेरा काम है मार्केटिंग का, तो वो लेवल में मेरे को मार्केटिंग एक्सपर्टाइज होने के लिए डेली मार्केट में जाना, कस्टमर के साथ कन्वर्जेशन करना, तो तभी मेरे को एक्सपीरियंस होगा।
एब्सोल्युटली
मैं अलग अलग लोगों से मिलूंगा तो एटलीस्ट वो वो सब एक्सपर्टीज आने के लिए एटलीस्ट टाइम चाहिए। तो तीन चार साल उसमें दिया है और आगे भी एक्सपर्ट बनना, definitely you have to give some time,
absolutely इस बात को ध्यान में लिया जाए, तीन चार साल आप किसी business को देते हैं तो आपका एक्सपर्टीज डेवलप होता है और फिर हाँ, फिर वो आपका पहला स्टेप होता है आपकी जर्नी के टूवर्ड्स, जहाँ से आपकी सफलता की शुरुआत होती है।
तभी आपको रिजल्ट मिला, बाद में स्टार्ट होगा।
सो, पहले तीन से चार साल का टाइम किसी business को देना ये आवश्यक होता है। सो न्यू एंटरप्रेन्योर्स को बिल्कुल हम Pravin भाई और Darshan भाई की ओर से ये बोलना चाहेंगे कि आप अपनी एक्सपर्टीज़ को डेवलप करने के लिए टाइम दीजिए। डेफिनेटली आप अगर टाइम देंगे ना तो आप अपनी फील्ड में आगे जाके महारत हासिल करेंगे, इस बात पे कोई शंका नहीं है और ये हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट निकाल के देगा।
अगर कोई अगर कोई नया एंटरप्रेन्योर जेम्स एंड ज्वेलरी में आना चाहता है और अगर उसे एज अ फ्रेशर सीखना है, जो वो हम बात कर रहे थे एक्सपीरियंस की, दो तीन साल एक्सपीरियंस चाहिए जब आपको एक्सपर्टीज बिल्ड होती है, तो उनके लिए कौन कौन से ओपन रास्ते हैं कि वो एंटर हो सके as a as a very fresher? कौन रखेगा उसे, कौन कौन हाथ पकड़ेगा उसका?
वेरी गुड क्वेश्चन केयूर।
क्योंकि मैक्सिमम यही क्वेश्चन रहता है कि अगर शुरू करे तो करे कहाँ से।
अच्छा, उसमें
हम्म
उसके लिए केयूर भाई के जो न्यू एंटरप्रेन्योर आते हैं इंडस्ट्री में, ज्वेलरी इंडस्ट्री में, तो उसको उसके लिए उसको पहले प्रैक्टिकल नॉलेज पाना पड़ेगा। कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में छोटा से छोटा काम करके पूरा जो प्रोसेस होते हैं ज्वेलरी के, खुद वो देख के नहीं, खुद अपने साथ में ज्वेलरी के साथ में रह के जो एक एक्सपीरियंस पाएगा, तीन साल उसके साथ रहेगा।
हाँ, मतलब अगर वो कहीं पे ज्वाइन करता है तो एज ए इंटर्न समझ लीजिए कॉलेज डिग्री कंप्लीट किया किसी ने और तुरंत ही कहीं पे ज्वाइन हुआ मैन्युफैक्चरर के वहाँ पे फॉर एग्जांपल, तो एज ए वो तो बहुत फ्रेशर और इंटर्न हुआ, तो मतलब फैक्ट्री वाला भी क्या काम करवाएगा उससे?
काफ़ी सारे अभी इंस्टीट्यूट भी है सूरत में, आईडीआई जैसे, और अभी रिसेंटली भी एस जे ने इंस्टीट्यूट स्टार्ट किया है।
यस, ट्रेनिंग सेंटर चलो
आप वहाँ जाके एक्सपीरियंस ले सकते हो और वो एक्सपीरियंस एटलीस्ट कोई भी नई फैक्ट्री है तो एटलीस्ट आप क्या काम करते थे उधर, वो बेस पे आपको एटलीस्ट जॉब तो मिल सकता है।
बेसिक लेवल से काम, आपका जो पॉइंट है कहाँ से स्टार्ट करना है।
आपका ये कहना है कि अगर उनको कहीं पे एज ए इंटर्न भी काम करना है तो कुछ डायमंड रिलेटेड कोर्सेज है वो ज़रूरी है, और अगर उसने ना किए हो, देखिए डायमंड रिलेटेड कोर्सेज की फीस आई थिंक थर्टी थाउजेंड से लाख रुपए ऊपर तक की है मार्केट में, जीआई के कोर्सेज वगैरह है, तो अगर वो भी नहीं किया है, चलिए समझ लीजिए, तो कोई पॉसिबिलिटी है उन लोगों के लिए कि आप आपकी फैक्ट्री में या फिर किसी भी B to B manufacture factory में उनको कहीं पे भी प्लेस मिले?
यस डेफिनेटली काफ़ी।
छोटा से छोटा काम जो आपने बताया तो वो क्या हो सकता है उनके लिए?
तो बेसिक लेवल से ग्राउंड से उसको काम करना पड़ेगा।
हम्म।
जो रॉ मटेरियल कहाँ से आता है, कैसा प्रोसेस होता है, वो देख देख के उसको साथ रह के उसको प्रैक्टिकल नॉलेज उसके साथ रहेगा तो उसको देख पाएगा। अगर उसको थियरिकल नॉलेज तो आ जाएगा, लेकिन हर एक ज्वेलरी के टाइम पे उसकी प्रोसेस डिफरेंट डिफरेंट रहती है, तो उसको मिनिमम तीन साल तो मेरे हिसाब से देना पड़ेगा।
मतलब मार्केट में जगह है।
यस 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 बहुत सब।
तो आज आज कोई लॉन्ग लास्टिंग थिंकिंग करने वाला बंदा है तो डेफिनेटली मैं रखूंगा, मैं उसे ट्रेन करूंगा कि मेरे लिए ही बेनिफिट है, राइट।
हम्म
लेकिन वो थिंकिंग भी सेट होना चाहिए कि हाँ मैं इसमें लॉन्ग लास्टिंग रहूँगा और मैं सीखना कुछ सीखना है मेरे को, ये इंडस्ट्री में आगे बढ़ना है, तभी तो आज लेने वाले फ्रेशर बहुत लोग हैं, ये सब लोग सीखते तो नहीं आते, सीधी बात।
हम्म।
और ये बता ये रहे हैं एक्चुअली कि ये इंडस्ट्री में अपॉर्चुनिटीज बहुत सारी है। अगर हम बात करें इंटरनेशनल business को लेके भी जेम्स एंड ज्वेलरी को, yes. तो मैं इनके एक्सपर्ट के तौर पे ये बोल सकता हूँ कि अपने लिए बहुत बड़ा मार्केट अवेलेबल है ऑल ओवर द वर्ल्ड. पर उसके लिए जरूरी बहुत ये है कि आप पहले डेडिकेटेडली अपने आप को तैयार करें सीखने के लिए। अगर आप सीखना चाहते हैं ना तो मार्केट में लोग आपको अडॉप्ट करने के लिए रेडी है, क्योंकि सूरत Jewellery manufacturer एसोसिएशन के साथ भी कोलैबोरेशन है। तो कई बार मेरी उनके प्रमुख से बात होती है तो ये बोलते हैं कि अमित भाई मार्केट में नीड बहुत है, अगर बंदा एक्सपर्टीज है तो absolutely there are several units जिनको डिजाइनिंग के लेवल पे, ग्रेडिंग के लेवल पे या मैन्युफैक्चरिंग के लेवल पे जो स्किल वर्कर्स हैं उनकी रिक्वायरमेंट है। तो एब्सोल्युटली मुझे लगता है कि इसमें कोई दोहराई नहीं है कि अपॉर्चुनिटीज नहीं है, बट उसके लिए किसी भी न्यू एंटरप्रेन्योर को अपने आप को इस बात को लेकर रेडी करना पड़ेगा कि अपना चार से पांच साल सीखने के एटीट्यूड से डेवलप करना है, सीखने के पर्पस से उसको किसी जगह पे ज्वाइन होना है, एंड फिर वो अपनी एंटरप्रेन्योर जर्नी को सोचने की शुरुआत कर सकता है।
Darshan भाई, एक क्वेश्चन ये था कि अगर कोई नया एंटरप्रेन्योर कहीं पे एक्सपीरियंस करने के लिए दो से तीन साल कहीं पे जॉब करता है तो फाइनेंशियली उसको क्या मिलता है? कुछ फाइनेंशियली फ्रीडम रहती है उनको? घर पे भी लोग पूछते हैं कि बंदा कहाँ जा रहा है, मतलब पेट्रोल पानी के तो निकलते हैं ना अपने खर्चे के। तो ये as a you are a big manufacturer, तो आप बताइए कि ऐसे इंटर्न्स को किस तरह से आप सैलराइज करते हैं?
एग्जैक्टली आपकी बात सही है केयूर भाई। तो मेरा एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। जब मैं लर्निंग फेज में था, मैंने 2000 में ज्वेलरी इंडस्ट्री में 2009 से था, लेकिन डायमंड Jewellery मैन्युफैक्चरिंग उस टाइम 2014 से नई नई इंडस्ट्री, नई नई फैक्ट्री ओपन हो रही थी। तब मैंने मेरा एक्सपीरियंस जो 2014 में मैंने एक कंपनी ज्वाइन किया, तो उस टाइम मेरा 12,000 सैलरी था, लेकिन मैंने फोकस सैलरी पे नहीं किया था, मुझे वहाँ पे लर्निंग मिलता था। मैं इतना एक्साइटेड था लर्निंग के लिए। जब हमारा कास्टिंग होता था फैक्ट्री में तो मैं रात को बारह बजे तक रुकता था उधर देखने के लिए, क्योंकि जनरली कास्टिंग रात की साइकिल में जाती है, नाइट की साइकिल में, और सुबह अर्ली मॉर्निंग जब सेट आता था उसके पहले मैं फैक्ट्री पे आ जाता था। और मैं तो लर्निंग फेज में जो न्यू एंटरप्रेनर होते उसको सैलरी पे फोकस नहीं करना चाहिए मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से।
एब्सोल्युटली हम, हम
उसको लर्निंग क्या मिलता है, उसको फ्रीडम, फाइनेंस की फ्रीडम नहीं देखना चाहिए, उसको लर्निंग का फ्रीडम देखना चाहिए। जो मेरी बात करूँ तो मेरे को फ्रीडम सारा था, मैं पूरा पूरी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में घूमता था, देखता था और मैं इतना एक्साइटेड था लर्निंग के लिए। तो उस टाइम मैंने कभी भी फोकस मेरे सैलरी पे नहीं किया था।
एब्सोल्युटली, मैं ये मानता हूँ कि ये जो हंगर है ना, ये होना चाहिए। और अगर आपके पास हाँ ये लर्निंग के लिए हंगर है तो डेफिनेटली आप बड़ा काम कर पाएंगे। और उनके आंसर में एक और भी बात ऑलरेडी उन्होंने बताई। देखिए, टाइम के हिसाब से आपका सैलरी जो है वो भी बढ़ता है। अगर आज की हम बात करें तो प्रवीण भाई, आपने जब शुरुआत की उस वक्त का आपका सैलरी और आप जो अपने एम्प्लॉयज़ को दे रहे हैं, जो फ्रेशर एम्प्लॉयज़ है Darshan भाई, ये सैलरी में बहुत तफावत भी होगा। Because आज के डेट के हिसाब से जो भी इन्फ्लेशन बढ़ रहा है उसके हिसाब से जो भी आदमी काम करने आता है उसको बेसिक तो मिल ही जाता है कि। सो मुझे लगता है एब्सोल्युटली if बंदा काम करने के लिए और सीखने के लिए रेडी है ना, तो इंडस्ट्री उसको इतना तो देती है कि वो अपना सर्वाइवल कर पाए।
हाँ, वही वही आंसर के लिए मैं वेट कर रहा था।
तो डेफिनेटली कोई भी ऐसे ऐसे कोई कभी कोई फ्री में काम नहीं कर रहा, बट ऑब्वियस है अभी काम कर रहे हो तो डेफिनेटली सामने वाला बंदा आपको पे ऑफ करेगा।
और और एक चीज़ Darshan भाई, एक ये कंफ्यूज है मुझे, कंफ्यूजन है कि बंदा अगर नया नया ज्वाइन करता है, देखिए Jewellery मैन्युफैक्चरिंग काफ़ी स्टेजेस में होता है, ठीक है, और throughout A to Z stage आपकी फैक्ट्री में डिपार्टमेंट्स हो गए, ठीक है, जब तक आपका मतलब मैन्युफैक्चरिंग और पोस्ट प्रोसेसिंग, क्वालिटी कंट्रोल, उसके बाद जो सेल्स प्रोसेस रहता है तब तक का। तो बंदा नया ज्वाइन करता है तो क्या कंपनी का ऑनर उसको सारे डिपार्टमेंट के एक्सेस देता है या फिर किसी एक ही डिपार्टमेंट में उसको लॉक किया जाता है कुछ साल तक कि भाई आप यही काम करो वगैरह, आप सीख रहे हो आप तो,
ओके, तो पर्टिकुलर है
क्योंकि उसको पूरा सीखना ज़रूरी है ना, अगर सीखता भी है तो।
पूरा सीखना, सी बेसिक नॉलेज होना ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं कि सब चीज़ों में पूरा एक्सपर्टाइज हो, वो पॉसिबल नहीं है।
अच्छा, बराबर।
तो थिंग इज़ कि पहले उसको फैक्ट्री लाइक मैन्युफैक्चरिंग कहाँ से वो वो चीज़ में एक्सपर्टाइज करते हैं, बाद में उसका पर्सनल रोल कि आपको अभी कौन से चीज़ में इंटरेस्ट है, लाइक उसमें काफ़ी सारे डिपार्टमेंट हो गई, उसमें से आपको पर्टिकुलर किसमें इंटरेस्ट है कि आप इतने टाइम से देख रहे हो तो आपको तो अंदर से कोई इंटरेस्ट होगा ना कि मुझे ये ये फील्ड में कभी आगे बढ़ना है, तो बाद में हम वही फील्ड में आगे करवाता है एक्सपेक्ट हो गया।
सुपर। अभी तक का हमारा जो भी बातचीत रहा उससे ये सारी बातें बहुत क्लियरली हमें समझ में आई कि startup के रिगार्डिंग तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। एक तो आपका हंगर होना चाहिए सीखने का। अगर आप business करना चाहते हैं तो पहले आप लर्निंग स्टेज को अच्छे से समझिए। सेकेंड नंबर पे अगर आप कुछ भी startup करना चाहते हैं तो फाइनेंस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और फाइनेंस को मैनेज करने के लिए आपके पास अलग-अलग बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। उसमें से एक तरीका ये है कि आप पार्टनरशिप के बेस पे अपना थोड़ा-थोड़ा इन्वेस्टमेंट करके चालू कर सकते हैं, या तो फिर startup फंडिंग के अभी बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं तो आप उनके अंदर भी जा सकते हैं। बाकी आपके सप्लायर के साथ अगर अच्छे टर्म्स बनते हैं तो डेफिनेटली मटेरियल मिलने में कोई इशू नहीं है, पर आप उनके साथ आगे business को कैसे एनरोल करते हैं ये आपकी आगे की जर्नी को सर्टेनाइज करेगा।
एंड थर्ड नंबर पे जो मैंने देखा आप दोनों में वो कि एक दूसरे के ऊपर विश्वास होना, अगर आप पार्टनर्स हैं तो पर्टिकुलरली एक दूसरे को समझना और एक दूसरे की एक्सपर्टीज़ को लेके कोई डाउट क्रिएट ना करना, जिससे कि आप लॉन्ग टर्म business को सस्टेन कर पाए। अब थोड़ा केयूर इसको आगे लेके जाते हैं, प्रोफेशनली कंपनी के startup में जो स्टेप्स ज़रूरी होते हैं उनको फॉलो कैसे किया आपने और किस तरह से आपने अपनी कंपनी को स्टार्ट करते वक्त उन चीज़ों को माइंड में रखा। उसमें सबसे पहला क्वेश्चन आप दोनों के लिए है, आप में से अगर कोई भी जवाब देना चाहता है तो। आ, जैसे कंपनी की शुरुआत की जाती है तो जनरली हम लोग अलग अलग तरह की कंपनीज देखते हैं, जैसे प्रोपराइटर हो गया, पार्टनरशिप हो गया, L L C, L L, L L P वगैरह। तो आपने जब शुरुआत की तो क्या ये सारे पैरामीटर्स कहीं पे मायने रखते हैं? आपको लगता है कि इनमें जो ऑब्लिगेशंस होते हैं वो हमें इनिशियल फेज पे देखने चाहिए?
नहीं, वो नेसेसरी नहीं है वो सब चीज़ों के लिए। लेकिन हमने वो नाम एक export रिलेटेड करके हमने एक रखा था स्टार्टिंग से, एक शिवम export करके। इन शॉर्ट में मार्केट में भी कभी इनको भी डील हो तो आइडेंटिटी जाए और फर्दर हमारा export का काम हो, वो हिसाब से हमने नाम रखा था। लेकिन आप जो बता रहे हो आइडेंटिटी के लिए प्राइवेट लिमिटेड है, प्रोप्राइटरशिप है, पार्टनरशिप, वो कोई नेसेसरी नहीं, अप टू you, आपके ऊपर है। सपोज बट ऑब्वियस आप दो लोग हैं और तो ज़्यादा लोग हैं तो पार्टनरशिप में ही जाएंगे।
यस,
एग्जैक्टली।
मतलब लीगल फर्म को अगर हम तैयार करते हैं तो ये वो ज़रूरी नहीं है कि आप प्राइवेट लिमिटेड ही करो या पार्टनरशिप करो। It is about the obligations. I think आप सीए को बात करो, सीए से बातचीत करो और जो आपको वो बताता है उस हिसाब से आप चूज़ कर सकते हो। अच्छा, एक इसी बात को लेके एक और सवाल मेरे दिमाग में आ रहा है Darshan भाई, मैं आपको पूछना चाहूँगा। वैसे आपने तो पार्टनरशिप में शुरुआत की, पर अगर मान लो कोई बंदा इंडिविजुअली अपनी कंपनी को स्टार्टअप करना चाहे एज अ न्यू एंटरप्रेन्योर, तो क्या ये पॉसिबल है जेम्स एंड ज्वेलरी सेक्टर के अंदर?
आपकी क्या राय है? डेफिनेटली पॉसिबल है, क्यों नहीं। काफ़ी सारे लोग इंडिविजुअल भी करते ही है startup.
आप थोड़ा बता सकते हैं कि इसकी जो सर्टेन प्रोसेसेस हैं उनको मैनेज एक बंदा कर सकता है? अगर कर सकता है तो कैसे, मतलब how it is possible?
देखो, आपको जो मैन्युफैक्चरिंग, सेलिंग्स और बाकी का एरिया पूरा डेवलप करना है अपने आप को, तो टीम अपनी होनी चाहिए।
हाँ,
तो पार्टनरशिप आपको कर, क्रिएट करना पड़ेगा। अकेला बंदा सब जगह पे नहीं पहुंच पाए इन हाउस, तो सब एरिया पे अपना अपना एक पार्टनर होना चाहिए, अपना कोई भाई होना चाहिए, कोई मेंबर होना चाहिए।
absolutely, that's what my question. नहीं पहुंच पाएगा।
तो पार्टनरशिप वो टीम में, में मेन रोल है।
हम्म, क्योंकि क्योंकि मैं एक बात यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगा, एक्चुअली जो मैंने आपकी कंपनी में देखा है कि जैसे Darshan भाई आपके भाई है शिवम, तो ये आपका पूरा डिज़ाइनिंग और मैन्युफैक्चरिंग वाला प्लान संभालते हैं। आपका काम है कि इंटरनेशनल क्लाइंट्स और नेशनल क्लाइंट्स को कनेक्ट करना और उनको सर्विसेज देना। सेम तरीके से अगर हम बात करें Pravin भाई की, तो इनके भाई गोपाल भाई जो पूरा सॉर्टिंग का काम और ग्रेडिंग का काम करते हैं और बाकी फाइनलाइज जो भी चीज़ें करनी है वो सब Pravin भाई करते हैं, और मेनली जो अकाउंटिंग वगैरह जो ध्यान रखना या तो प्रोक्योरमेंट वगैरह सब देखना ये Pravin भाई करते हैं। तो मुझे ये पर्सनली ऐसा फील हुआ कि इनिशियली आप एक बंदे के तौर पे अगर ज्वेलरी सेक्टर में काम करते हैं तो नहीं हो सकता ऐसा नहीं है, बट कठिनाइयाँ आपको we can say face करनी पड़ेगी। कुछ एब्सोल्युटली
स्पेशली बी टू बी की बात हो
लिमिटेशन आ जाती है, अगर अकेला बंदा होता है तो एक लिमिटेशन आ जाती है।
यस ट्रू कि आप आप इतने एक्सटेंट तक जा सकते हो, उससे बियॉन्ड अगर सोच रहे हो तो अपने को एक पार्टनर या टीम चाहिए पर्टिकुलरली इस लेवल पे।
मतलब ये मैन्युफैक्चरर की ही बात हो रही है ना?
Absolutely absolutely I am talking manufacturing absolutely yes yes अगर मान लो कि मान लो कि मैं अगर मर्चेंडाइज के तौर पे काम करना चाहता हूँ, ट्रेडर के तौर पे, मुझे अपना मैन्युफैक्चरिंग यूनिट नहीं लगाना है, तो मेरे ख्याल से तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं है पार्टनर्स की, बिकॉज अगर मेरा टेस्ट अच्छा है, मुझे समझ में आता है कि मार्केट को क्या ज़रूरत है और वो चीज़ें अगर मैं मार्केट से उठा सकता हूँ तो मेरे ख्याल से मैं अपना कंपनी startup कर सकता हूँ as a individual person also.
अगर कोई मर्चेंडाइज कर रहा है तो बंदा absolutely इंडिविजुअल कर सकता है।
तो ये क्लैरिफाई कर देते हैं हम यहाँ पे कि अगर आप मैन्युफैक्चरिंग में आगे बढ़ना चाहते हो तो you required a team, पर अगर आप ट्रेडर ट्रेडिंग के business में आगे बढ़ना चाहते हो तो आपको उसके लिए टीम की ज़रूरत नहीं है, आप इंडिविजुअल काफ़ी है, बस आपको अपना पोटेंशियल रेज करना पड़ेगा उसके लिए। अच्छा, अब एक आ, बात को हम एक और स्टेज पे आगे लेके जाते हैं एंड थोड़ा आप हमें ये बताइए कि आपका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के रिगार्डिंग जो एक्सपीरियंस रहा है उस बेस पे ये प्रोसेस जो होती है उसमें कौन-कौन से स्टेजेस होते हैं? Like as a business person मैं ज्वेलरी के साथ जुड़ा हुआ हूँ, मैं उसका export संभालता हूँ, तो मुझे इतना समझ में आता है कि क्लाइंट को फैच कैसे करें, पर आप मैन्युफैक्चरर्स हैं तो थोड़ा ये जानना चाहेंगे आपसे कि इसमें कितने स्टेजेस होते हैं और ये स्टेजेस में कौन से ऐसे स्टेजेस हैं जहाँ पे आपकी एक्सपर्टीज़ या तो आपका कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा चाहिए। सो यस Pravin भाई, आपसे शुरू करते हैं।
अच्छा, तो उसमें अमित भाई ऐसी चीज़ है कि फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे अपने आर्किटेक्ट प्लान बनाते हैं वैसे ज्वेलरी का पहले प्लान बनता है एज ए डिजाइनिंग के तौर तो एक डिजाइन फर्स्ट ऑफ ऑल बनती है, तो उसमें डिजाइन में उसका जो रॉ मटेरियल ज्वेलरी का बनता है अप्रोक्सीमेटली कितना गोल्ड जाएगा, कितना डायमंड जाएगा और कैसा लुक आएगा, थ्री डी लुक उसमें भी आ गया अभी कि उसका वीडियो भी बन जाता है।
हाँ, परफेक्ट परफेक्ट। हाँ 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 हम्म
तो एक एक आपको विजुअलाइज देख सकते हैं कि ये ज्वेलरी आफ्टर ऑफ फिनिश बन के ऐसी लुक आएगा।
यस ट्रू
तो फर्स्ट ऑफ ऑल उसका डिजाइनिंग बनता है, उसके बाद उसका अप्रोक्सीमेट बजट निकलता है, फिर इसमें गोल्ड वेट इतना जाएगा, डायमंड वेट इतना जाएगा और अलग अलग कैरेट्स में हिसाब से कितने का बनेगा वैल्यू, और कुछ नॉर्मल चेंजेस होता है तो वो डिजाइनिंग के फेज पे चेंजेस करके उसको फाइनलाइज किया जाता है डिजाइनिंग।
हम्म हम्म बिल्कुल
और डिजाइनिंग फाइनल होने के बाद उसका एक सेकंड प्रोसेस होता है, उसको वैक्स में भेजते हैं।
हम्म
उसका एक जैसे ज्वेलरी बनती है वैसे एक आरपीटी में एक ज्वेलरी बन जाती है और ज्वेलरी वो आरपीटी आने के बाद उसका मोल्ड बनता है, फिर उसका वैक्स निकालते हैं, फिर उसका वैक्स क्लीनिंग होता है, वैक्स पुल आउट होता है, फिर उसका इन्वेस्टमेंट होता है, कास्टिंग होता है।
हम्म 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 यस
कास्टिंग के बाद उसका जित जो कैरेट में गोल्ड में जो बना बनाना होता है ज्वेलरी, तो उसकी प्रोसीजर रहती है पूरी साइकिल, वो कास्टिंग में इन्वेस्टमेंट करने का होता है।
हम्म हम्म
फिर उसके बाद उसका फाइलिंग होता है, फाइलिंग के बाद प्री पॉलिश होता है, देन डायमंड सेटिंग होता है, माइक्रो सेटिंग में डायमंड सेटिंग कहते हैं।
परफेक्ट हम्म हम्म।
फिर उसका फाइनल पॉलिशिंग होता है, फिर उसका क्यूसी होता है फाइनल तौर पे, कुछ भी चेंजेस होता है तो वहाँ पे ही रुकवा देता है, वो चेंजेस करवा देता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर क्यूसी, आफ्टर क्यूसी होने के बाद फाइनल पूरा ज्वेलरी रेडी होने के बाद वो रोडियम में जाता है।
हम्म।
रोडियम, मीना, जर्तन, जो भी फाइनल हाँ हाँ या होता है।
जो भी रिक्वायरमेंट हो ज्वेलरी की। हम्म।
फिर उसका एंग्रेविंग होता है, उसमें सब मार्किंग हो जाता है कि कितना कैरेट की ज्वेलरी है, फोर्टीन के टी, एटीन
हम्म। हम्म। हॉलमार्क वगैरह सब। हम्म।
फिर उसमें मार्किंग सेकंड कितना डायमंड पीसेस लगाया हुआ है, कितना डायमंड का वेट्स है और कौन सा कैरेट का है, वो सब प्रोसेस मार्किंग हो जाती है। फिर उसका पैकेजिंग होता है, टैग वो लगाते हैं, फिर उसको export.
हम्म। हम्म। और फिर कस्टमर को डिलीवर करते हैं।
यस,
अच्छा Darshan भाई, इसमें से एक वर्ड के बारे में थोड़ा मैं एलाबोरेट आंसर चाहूँगा। What is filing exactly? क्या होता है फाइलिंग?
फाइलिंग मतलब जो कास्टिंग किया हुआ है पीस, तो डेफिनेटली उसमें कुछ काफ़ी सारे रफनेस होते हैं, तो क्लियर करने के लिए पीस को मतलब लाइक थोड़ा पॉलिश फाइल करना, क्योंकि डायमंड ठीक से अंदर डायमंड वगैरह सेटिंग कर पाए।
हम्म। हाँ,
तो एग्जैक्टली हम जब कास्टिंग करते हैं तो पूरा वो हिसाब से नहीं आएगा ना, तो उसको क्लियर करना, इन शॉर्ट में सेटिंग के लिए रेडी करने का प्रोसेस ऑफ फाइलिंग, उसको that's filing
यस, ट्रू। हम्म। ओके, परफेक्ट, परफेक्ट। तो आप, आप जब डायमंड सेट करने की प्रोसेस करें उसके पहले उसको थोड़ा पॉलिश करके उसको इस तरह से तैयार किया जाए ताकि डायमंड प्रॉपरली सेट हो पाए, उसको हम फाइलिंग बोलेंगे।
जो एक्स्ट्रा मटेरियल होती है वो निकालने को।
निकालना है,
ओके, परफेक्ट, परफेक्ट, परफेक्ट। बहुत अच्छे तरीके से आपने एलाबोरेट किया कि डिज़ाइन लेवल से लेके एक फाइनल प्रोडक्ट बनता है तो ये कितने स्टेजेस से पसार होता है। बाकी तो मुझे लगता है कि जब पर्सनली विजिट करेंगे तो ज़्यादा पता चलेगा कि एग्जैक्टली ये क्या है, क्योंकि इंडस्ट्री स्पेसिफिक जो कुछ आंसर्स होते हैं या तो कुछ जो वर्ड्स होते हैं वो तो हम जब समझेंगे, उसको देखेंगे तभी पता, पकड़ में आएगा।
ऑब्वियसली आप हमें अलाउ करेंगे आपकी फैक्ट्री को विजिट, क्योंकि क्या क्या स्टेजेस है वो हम काफ़ी व्यूअर्स को दिखाना चाहेंगे, क्या क्या प्रोसेसेस रहती है।
तो मेरा एक्सपीरियंस रहा है कि आ, Darshan भाई और आ, Pravin भाई से जितनी बार हमारी बात हुई है, इन लोगों ने कभी मना नहीं किया है। अच्छा ठीक है, आप देखना चाहते हैं आ जाओ, हम आपको दिखाने के लिए रेडी हैं। और ये मुझे लगता है कि ये, ये जो ओपन अप्रोच है ना, because of that they are growing, they are growing. वो कुछ भी बंद नहीं रखते। ठीक है, अगर आपका एक्सपर्टीज होगा तो आप भी कर पाएंगे। हम लोग कर रहे हैं क्योंकि हमारी कुछ एक्सपर्टीज है और हमारे उसके अंदर खुद के इंटरेस्ट है, सो इसलिए हम आगे बढ़ रहे हैं। So definitely it is a good approach, I am appreciating it.
Darshan भाई, आपकी कंपनी के विजिट के ऊपर से मुझे दो क्वेश्चन याद आए, और आपने जो नाम रखा है GoDiam, GoDiam Pvt Ltd, तो ये नाम मतलब दोनों पार्टनर में से किसकी चॉइस थी या फिर कैसे ये यही नाम पे आप लैंड हुए?
अच्छा, उसमें कई रुपये ऐसा है कि हमने एक एजेंसी हायर किया था वो ब्रांडिंग करने के लिए, तो उसने हमको काफ़ी नेम दिया था, उसमें एक जोडियम करके एक नाम दिया था, जोडियम।
हाँ।
तो मैंने दिमाग में लगाया कि अपना काम गोल्ड और डायमंड का है, तो हम ऐसे ही कुछ करते हैं लॉजिकली कि गोल्ड का जियो आ जाएगा और डायमंड का डी I am आएगा, और गो डायम हमको डायमंड सेल करना है तो डायमंड आगे जाएगा।
हाँ।
एटलीस्ट आइडेंटिटी हो नाम।
Absolutely absolutely
Easy to understand.
Yes, इसीलिए हमने गो डाइम नेम सिलेक्ट किया और
but
और एक
वो यूनिक नेम है। आप कभी भी नेट में का,
काफ़ी शॉर्ट है मतलब वो, और थोड़ा नेवर ओल्ड नेम है, मतलब कभी पुराना नहीं हो गया ऐसी चीज़।
सिमिलर नाम नहीं मिलेगा।
Darshan भाई, एक क्वेश्चन ऐसा है, क्या आपने अपनी कंपनी का नाम ट्रेडमार्क वगैरह करवाया है, मतलब रजिस्टर आर वो लगता है वो लोगों के ऊपर और नाम के ऊपर?
और इसका कितना इम्पोर्टेंस है इनिशियली जब आप startup करें तो?
क्योंकि ये मेरा क्वेश्चन पूछने का रीज़न ये है कि जो नए एंटरप्रेन्योर्स हैं ना, वो काफ़ी बार ऐसा पूछते हैं, सर हम ट्रेडमार्क करवा लें, मतलब ये कंपनी डोमेन वगैरह ले लिया है, फर्म रजिस्टर हुई है, तो ट्रेडमार्क, अब ट्रेडमार्क का भी खर्चा होता है, मतलब एजेंट आठ आठ नौ हज़ार रुपये लेता है और वो भी सिर्फ लोगों का या फिर टेक्स्ट ट्रेडमार्क करवाने का। तो आपने करवाया है, अगर करवाया है तो कितना इंपॉर्टेंट है शुरुआत के फेज़ में?
ओके डेफिनेटली जब हमने नाम फाइनलाइज किया गोडाइम ही रखना है तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं चेक किया सिमिलर नेम कहीं पे है नहीं, बिकॉज ये अभी तो आपको इम्पैक्ट नहीं कर रहे, इन फर्दर कभी आप business ग्रोइंग करते हो तो वो टाइप पर कहीं ना कहीं इश्यूज ना आए टेक्निकली और आईटी रिलेटेड समथिंग, तो फिर डेफिनेटली वो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल देखना है कि वो नाम जो है कहीं पे अवेलेबल ना हो।
हम्म।
और फर्स्ट ऑफ ऑल ट्रेडमार्क करवाने के लिए काफ़ी सारे एजेंसीज है अवेलेबल, तो मेक श्योर करिए कि आप ज़रूर रजिस्टर करिए। और डोमेन लेना इसके लिए नीड है बिकॉज हमारा नाम है गोडाइम करके, डेफिनेटली मैं डोमेन लूँगा तो अवेलेबल होना चाहिए, क्योंकि उसके रिगार्डिंग सब ईमेल आईडीज़ वगैरह बनेंगे, क्यों क्योंकि कभी मेल आईडीज़ वगैरह मुझे यूज़ करना है तो एक ही नाम से जाए और एक थोड़ा प्रोफेशनली हो करके वो पर्पज़ के लिए आप बैकग्राउंड पूरा चेक कर लेना चाहिए एंड अवेलेबल है तो definitely go for the trademark, तो बेटर रहेगा।
हाँ, मतलब आज पहली चॉइस यही रहती है जब नई कंपनी का नाम कोई डिसाइड करता है ना, डोमेन अवेलेबल है कि नहीं।
एग्जैक्टली
Absolutely absolutely.
और उसमें भी डॉट कॉम तो मार्केट बहुत ही फुल हो चुका है, dot in dot in domain से या फिर आजकल नए
Dot global, dot world wide,
एग्जैक्ट ऐसे कि आप प्रैक्टिकली आप सब सम प्रैक्टिकली देखें तो सपोज मैंने गोडाइम प्राइवेट लिमिटेड करके किया है तो उसका डोमेन अवेलेबल नहीं है, तो कस्टमर को कभी मैं साइट वगैरह देखने के लिए कन्विंस करूंगा तो डेफिनेटली मुझे कोई और नाम बताना पड़ेगा।
absolutely
देखिए डोमेन में ना एज अ टेक्निकल पर्सन मैं ऐसा कहना चाहूँगा कि हो सके उतना शॉर्ट डोमेन लो, और डॉट कॉम अगर नहीं है तो डॉट इन से भी कोई दिक्कत नहीं है।
यस यस
डॉट इन अगर आप,
क्योंकि now make in India is own a brand, no?
हाँ मतलब ऐसा दिक्कत नहीं है, लोग डॉट कॉम के पीछे ही भागते हैं, मतलब और भी काफ़ी सारे वो मिलते हैं डोमेन्स के एंड पॉइंट्स, तो उसके साथ भी आप जा सकते हो।
अच्छा, तो अभी हमने मैन्युफैक्चरिंग के रिगार्डिंग थोड़ी बातें कर ली, कंपनी फॉर्मेशन के रिगार्डिंग थोड़ी बातें कर ली। अभी आपका एक्सपीरियंस जो भी मैन पावर के साथ रहा है उनके रिगार्डिंग कुछ सवाल है हमारे पास। जैसे कि आ, Pravin भाई, आपसे मैं पूछना चाहूँगा कि मैन्युफैक्चरिंग जब हम सोचते हैं ना तो absolutely man power is the we can say key area जहाँ पर हमें फोकस करना पड़ता है। बिकॉज बट ऑब्वियस मैं ट्रेडर रहा हूँ, बट uh, मैंने बहुत सारे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स विजिट किए हैं, तो मुझे ये हमेशा ये लगता है, क्योंकि मैंने कभी मैन्युफैक्चरिंग किया नहीं है तो ये सवाल मेरे दिमाग में होता है कि आप आर्टिसंस को कैसे मैनेज करते हो बॉस? बिकॉज देखो, आपने आज किसी को कुछ सिखाया, बंदा आपके वहाँ पे काम कर रहा है, कोई आपकी फैक्ट्री पे आया, वो बाहर निकलेगा, कोई आके उसको बोलेगा भाई आपको यहाँ पे कितना मिल रहा है, मैं आपको इतना देने के लिए आप आ जाओ। आपका एक अच्छा सा कारीगर अगर वहाँ से छूट जाता है तो बट ऑब्वियस एक प्रोसेस के अंदर हिंड्रेंस आते हैं। तो मैं ये जानना चाहूँगा कि आप लोगों ने जब शुरुआत की, क्योंकि एक बात मैं यहाँ पे ये भी नोट मैं करना चाहूँगा कि आपकी कंपनी के रिगार्डिंग मैंने एम्प्लॉयज़ को जिस तरह से आप नर्चर करते हैं ना, ये मैंने बहुत ब्यूटीफुली देखा हुआ है, बिकॉज ये मैंने और कहीं पे बहुत कम देखा है। जिस तरह से आप उनको मैनेज करते हैं, जिस तरह से आप उनको एंटरटेन करते हैं, उनको अलग अलग सुविधाएं देते हैं। तो बिल्कुल आपसे जानना चाहेंगे कि एक आर्टिसन जो कि एक कारीगर के तौर पे आपके वहाँ पे काम करने के लिए आता है, आप उनको चूज़ करते हो तो उनके बिहाइंड आपकी क्या सोच रहती है? Pravin भाई।
यस एग्जैक्टली अमित भाई, हमने हमारा जो आर्टिशियन है जो हमारे साथ जुड़े हैं जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में, तो हमने पहले ऐसा एटमॉस्फेयर क्रिएट किया कि वो हमारा फैमिली मेम्बर है, उसको हम ऐसे ही ट्रीट करते हैं।
एब्सोल्युटली
हमने जो एक टी शर्ट बनवाई थी हमको, तो उसमें हमने उसको आइडेंटिटी दिया ग्रोथ पार्टनर। जो हमारे साथ जो जितने लोग जुड़े उसको हम ग्रोथ पार्टनर ही मानते हैं और ऐसे हम उसको फील भी करवाते हैं कि हम उसको सालाना एक बार 2000 लोगों के सामने उसको स्टेज पर वो अवार्ड देते हैं जो बेस्ट स्किल होती है।
सुपर। यस, हाँ बिल्कुल, appraising, appraising to the employees.
फिर उसका जो बर्थडे होती है तो कंपनी की तरफ से उसको बर्थडे सेलिब्रेशन किया जाएगा, केक कटिंग होता है।
Hmm
और उसका जो फैमिली का कुछ मोटा छोटा मोटा इश्यू होता है तो वो भी हम हैंडल करते हैं, उसको ध्यान देते हैं कि क्या कैसे रिजॉल्व कर कर पाएंगे उसको हम क्या उसमें।
hmm really commendable.
यस, और सोशल एक्टिविटी होती है जैसे ट्री प्लांटेशन, ब्लड डोनेशन, तो उसमें भी उसको आगे रखते हैं हम लोग।
Hmm बिल्कुल
तो उसको हमारे जिस जितने लोग हमारे साथ जुड़े हुए उसे उसको लगते नहीं है कि ये बॉस है, हम भी ऐसा नहीं उसको माहौल देते हैं कि हम बॉस है।
एब्सोल्युटली
तो हमारे साथ एक सिमिलरिटी है हमारी कंपनी में सारे एम्प्लॉय के साथ।
बिल्कुल।
तो एम्प्लॉय ऐसा नहीं चाहता है, हमारे साथ जब कंपनी स्टार्ट किया तभी से हम अभी राइट नाउ भी एम्प्लॉय वही है काफ़ी, तो उसको भी एक अच्छी काम करने का एक एटमॉस्फेयर मिलता है, फ्रीडम मिलता है।
हम्म तो
तो प्रवीण भाई, कितने एम्प्लॉय से शुरू किया था आपने जब कंपनी शुरू किया था, और अभी कितना मैन पावर स्टाफ है, कारीगर मिला के, सब डिज़ाइनर्स मिला के?
तब मैंने दो एम्प्लॉय से स्टार्ट किया था कंपनी।
सुपर। ये ये जो आपने प्रवीण भाई डिटेल जो बताया ना, उसमें एक बात जो आ, बाहर निकल के आती है वो बहुत ही टचवुड है, और ये कि एम्प्लॉय आपसे दूर जाना नहीं चाहता है अगर आप उनको प्रॉपर नर्चर करें, अगर आप उनको फैमिली की तरह ट्रीट करें, अगर आप उनकी छोटी छोटी नीड्स को अगर समअप करें। कई बार हम ये लोग को लोगों के पास सुनते हैं कि एम्प्लॉयज़ को हम तैयार करते हैं फिर वो और कहीं पे चले जाते हैं, बट ये मैंने आपकी कंपनी में बहुत कम देखा है, क्योंकि ये मैंने पर्सनली अनुभव भी किया है कि एवरी ईयर वो खुद से बाहर जाने के लिए सोचे या अपने बजट को लेके वो ना जा पाए, तो उसके सामने आप अपनी ओर से उनको फैमिली की तरह बाहर लेके जाते हो, दो तीन दिन के लिए उनको ये ये फील करवाते हो कि भाई आउटर वर्ल्ड भी कुछ है जहाँ पे काम के अलावा भी आप एंजॉयमेंट कर सकते हो। सो I am really, हाँ ये प्लीज़ आप कुछ बोलना चाहते थे?
यस। और सेकंड थिंग, हम जो एम्प्लॉय हमारे साथ जुड़ते हैं तभी उसकी जो स्किल होती है और हम उसको लर्निंग नया नया कुछ देते हैं, उसको इम्प्रूवमेंट करवाते हैं, बाहर से ट्रेनिंग देते हैं, नया लोग को जो इंडस्ट्री का एक्सपर्ट है उसको बुला के उसको स्किल डेवलपमेंट करवाते हैं वही एम्प्लॉय को, तो उसको भी लगता है कि मुझे ये कंपनी से रहने रहने का मुझे कुछ लर्निंग मिलता है, मेरी स्किल डेवलप होती है, मेरी एक्सपर्टाइज बढ़ रही है, तो मेरे हिसाब से तो दूसरी जगह पे जाएगा ही नहीं और हमारा तो एक्सपीरियंस है वो नहीं जाता है।
हम्म। Absolutely. And and despite thinking that कि ये बंदा कल मेरे लिए रहेगा कि नहीं रहेगा, वो नहीं सोचना है।
यस एग्जैक्टली।
बंदा मेरे लिए काम कर रहा है तो उसको वो सारी ट्रीटमेंट मिलनी चाहिए जो मेरे एक फैमिली मेम्बर के तौर पे उसको मिलना चाहिए। So that's a really commendable thing जो आपसे लर्न करना जैसा है। तो न्यू एंटरप्रेन्योर को भी हम ये बोल सकते हैं कि जब आप शुरुआत करें तो ये मत सोचे कि ये बंदे को मैं नर्चर करूंगा, कल उठ के भाग गया तो। आज आपके पास है तो आप उसको ऐसे ट्रीट करो कि वो लंबे टाइम तक आपके साथ रहेगा। क्यों?
ऑब्वियसली यस यस। और ये जो आर्टिसंस है, ज़्यादातर आर्टिसंस शायद ईस्टर्न इंडिया साइड के, पूरे इंडिया में है, कलकत्ता, बंगाल, ये यही सब आर्टिसंस टॉप नॉच है हमारे इंडिया में।
एब्सोल्युटली। कोलकाता, एंड बंगाल।
तो यहाँ पे सूरत में भी जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, ज़्यादातर आर्टिसंस वही रहते हैं। तो आपकी कंपनी में भी किस राज्य के लोग हैं, क्या वो गुजरात के हैं, क्या वो बंगाल है, कोलकाता, और क्या डिफरेंस रहता है इन गुजराती कारीगरों में और बंगाली कारीगरों में वगैरह?
तो मेजर जो आर्टिशियन होता है इंडस्ट्री में, ज्वेलरी इंडस्ट्री में, वो कलकत्ता से बिलोंग करते हैं।
हम्म।
उसमें एक स्किल होती है, उसका ब्लड में होती है ज्वेलरी बनाने का और उसका जो हुनर होता है, तो उसमें जो स्किल होती है और दूसरे स्टेट में थोड़ा डिफरेंट मैंने पाया है, उसका डिजाइनिंग लेवल से लेके जो मैन्युफैक्चरिंग जो प्रोसेस होती है, तो तुरंत उसके सीख जाते हो देख के, तो मेजोरिटी कलकत्ता बेसिस होते हैं।
हम्म। अच्छा, ये ये उनका मतलब एंसेस्ट्रियल मेरे ख्याल से वो हायरार्की है जिनकी बदौलत, हाँ, मतलब वो वो कारीगर आपको और कहीं से नहीं मिलेंगे।
जैसे डायमंड के लिए गुजराती।
एब्सोल्युटली, जैसे डायमंड के लिए गुजरातीज हैं जो आपको दुनिया के कोई कोने में नहीं मिलेंगे। अच्छा Darshan भाई, आपके लिए एक सवाल ये था, आप आज की डेट में जितना भी ये मैन्युफैक्चरिंग वगैरह सब करते हैं, इसमें आप जितने भी एम्प्लॉयज़ के साथ काम करते हैं, क्या आपको लगता है कि इसमें से कोई स्टेजेस पे ये आर्टिसंस ख़त्म हो जाएंगे, वहाँ का स्थान मशीनरी लेगी और ये पूरा ऑटोमेटिक प्रोसेस हो जाएगा, या फिर ऐसा होने के चांसेस नहीं है because of some specific skill जो कि अल्टीमेटली आर्टिसन में होता है और जो मशीन रिप्लेस नहीं कर सकता? आपका क्या कहना है इसके ऊपर?
और आपने शुरुआत की थी तब से अब तक मशीनरी ने कितना काम हैंडओवर ले लिया है, मतलब संभाल लिया है?
ओके, एग्जैक्टली आपने जैसे बताया मशीनरी इनोवेशन करती है, तो जो स्किल है वो तो डेफिनेटली है आर्टिशियन में रहेगी, और जो फाइनलाइज करने का जो थिंग्स है वो कभी मशीन डिसाइड नहीं कर सकती, बिकॉज वो फील है, वो फील जो स्किल पर्सन है वही करेगा और फाइनलाइज उसके थ्रू ही होगी।
एब्सोल्युटली।
तो मुझे जब तक लगता है डेफिनेटली सी मशीनरी चेंज होगी, इनोवेशन होगा, तो तो इंडस्ट्रीज़ में तो मशीन चेंजेस हो गए, लेकिन स्किल पर्सन ऑलवेज नीड रहेगा ही उसमें।
हाँ, तो जैसे Darshan भाई ने बताया, मुझे ये लगता है कि चाहे जितना भी टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन क्यों ना आ जाए, दो स्टेजेस के ऊपर जो भी आर्टिसन की रिक्वायरमेंट है वो कभी ख़त्म नहीं होगी। एक होता है डिज़ाइन, क्योंकि डिज़ाइन तो आदमी अपने लेवल पे ही सोच सकता है, ये तो मशीन नहीं सोच सकता है, but obvious. And second number पर जो क्राफ्टमैनशिप, आपने जो एक चीज़ बोली वो भी एक टचवुड चीज़ था कि प्रोडक्ट एक बार बन गया तो जब एक ह्यूमन बीइंग उसको देख के जो फील करता है ना, वो मशीन नहीं कर सकता। तो उससे जो फील प्रोडक्ट के अंदर आता है और एक कस्टमर के व्यू से जब आपका आर्टिसन उसको देखता है तो बट ऑब्वियस उसके समझ में आ जाता है कि भाई अपने कस्टमर को कैसा फील ये देगा। तो मेन ये डिफरेंस है अपने आर्टिसंस में और उसमें। अपने आर्टिसंस जो हैंडमेड ज्वेलरी बनाते हैं, क्योंकि मैंने पर्सनली फैक्ट्री विजिट की है और मैंने ये देखा है कि छोटी-छोटी चीज़ों को कनेक्ट करके एक पूरा हार बनता है।
यस, लिंकिंग के the
सो, हाँ, जब आप हार को देखते हैं तो ऐसा फील नहीं होता कि इसको बनाने में इतना टाइम गया होगा, पर जब हम इस प्रोसेस को देखते हैं तो ऐसा लगता है कि भाई साहब ये तो लंबा प्रोसेस है। लाइक एक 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 चीज़ों को जोड़ना, उसको तराशना, फिर उसके डायमेंशंस को चेक करना, दोनों तरफ से वो साइमल्टेनियस होना चाहिए। तो इस बात को लेके मेरा एक सवाल Darshan भाई आपसे था कि जितने भी आर्टिसंस हमारी इंडस्ट्री में काम करते हैं उनका जनरल एवरेज सैलरी रेशियो क्या होता है, जिसके अंदर आप डिज़ाइन के अंदर किसी आर्टिसंस को रखते हैं या कोई सॉफ्टवेयर के स्किल के ऊपर काम करता है या कोई स्टडिंग के ऊपर काम करता है, तो क्या एवरेज सैलरी हो सकता है आज की डेट में?
जनरली आप डिज़ाइनिंग का बात कर रहे हैं तो कोई स्किल डिज़ाइनर है तो अराउंड ट्वेंटी से लेके थर्टी तक बाद में बेस्ड ऑन उसके एक्सपीरियंस है, स्किल कैसा है उसके अपन डिज़ाइन करते हैं। सो अराउंड आप रखे तो ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव और थर्टी थाउजेंड तक सैलरी रहता है।
और वो कितना साल का एक्सपीरियंस वाले का आप बता रहे हो डिज़ाइनर जो पच्चीस तीस हज़ार रुपये?
हाँ, अराउंड आप समझ लो ना थ्री टू फोर ईयर्स जैसे एक्सपीरियंस है और उसकी स्किल भी, दोनों चीज़ इंपॉर्टेंट है। ज़रूरी नहीं है कि दस साल से डिज़ाइनर है तो बेटर ही बना रहा है।
अच्छा।
हम्म।
तो I am talking about the experience skill पर।
अच्छा, ये, ये बात से एक बातों को मैं कनेक्ट करना चाहूँगा यहाँ पे। देखिए, वर्ल्ड वाइड जो सिनारियो वेज का है ना, उसके हिसाब से इंडियन वेज ये बहुत कम है और इस बात का हम बहुत अच्छा फ़ायदा ले सकते हैं जब हम इंटरनेशनली अपने प्रोडक्ट को बेचने के लिए आगे बढ़ते हैं, क्योंकि अगर आपका वेज कम है तो बट ऑब्वियस है कि आपके जो कस्टमर्स है उनको एक अप्रोप्रिएट प्राइस में प्रोडक्ट मिलेगा और बट ऑब्वियस है कि ऑप्टिमाइज लेवल पे अगर प्रोडक्ट मिलेगा तो ये आपसे ज़्यादा बाय करने की कोशिश करेंगे। और मेरा चाइना के साथ ये एक्सपीरियंस भी रहा है कि चाइनीज़ मोस्ट ऑफ जो ज्वेलरी बनाते हैं ये सब मशीन मेड है और अपना सब हैंड मेड है। तो but obvious in that case बहुत सारे बायर्स ऐसे हैं जिनको हैंडमेड ज्वेलरी के साथ फॉन्ड है, मतलब वो उनके प्यार में है। तो बट ऑब्वियस ये वही चाहेंगे कि भाई हम हैंडमेड ज्वेलरी परचेज करना चाहते हैं, ना कि मशीनरी ज्वेलरी। एंड दूसरी बात ये भी है कि चाइना को अगर हम कंसिडर करें इसके सामने तो वहाँ का वेज जो है वो हमसे कई गुना ज़्यादा है, तकरीबन दो गुना ज़्यादा। और अभी तो ये डिमांड भी कर रहे हैं कि आने वाले टाइम में वेज को बढ़ाया जाए। तो मुझे लगता है कि अपनी इंडस्ट्री के लिए जेम्स एंड ज्वेलरी में खास तौर पे फ्यूचर जो है वो बहुत ब्राइट है। When I am talking about the specific salary area of our employees जो कि स्किल्ड है और जो बहुत अच्छे लेवल के आर्टिसन भी है।
Darshan भाई, आ, आजकल ज्वेलरी डिज़ाइन ट्रेंड काफ़ी चल रहा है, काफ़ी नए स्टूडेंट्स और काफ़ी पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज भी चल रहे हैं ज्वेलरी डिज़ाइंस में। तो मार्केट में कितना गैप, कितनी डिमांड है और अभी का करंट सिनेरियो आप बताइए। आप आप मैन्युफैक्चरर हो, आपको पता होगा ज़्यादा। और अगर नया डिज़ाइनर जो एकदम कोर्स कंप्लीट करके कहीं पे ज्वाइन होना चाहता है तो उसको क्या पॉसिबिलिटीज़ होती है, क्या चैलेंजेस उसको थोड़े बहुत फेस होते हैं?
ओके, डिज़ाइनिंग की बात करें तो बट ऑब्वियसली इंडस्ट्रीज ग्रो कर रही है।
और, और, और एक सेकंड, आप, आप आपकी कंपनी में सॉफ्टवेयर स्किल आप हायर पोजीशन पे किसकी है, अगर है, मतलब आप खुद जानते हैं थोड़ा डिज़ाइनिंग वगैरह?
तो नो, मैं इन शॉर्ट में मुझे डिज़ाइनिंग का इतना आइडिया नहीं है, मैंने पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर कैसे रन करता है ओके,
मतलब वो कम्प्लीटली आपके एम्प्लॉय के भरोसे चलता है, ठीक है।
कंटिन्यू, क्योंकि उस उसके लिए उसने नॉलेज लिया है।
हाँ हाँ।
ओके, तो एज बट ऑब्वियसली इंडस्ट्री जो है ग्रोइंग है, तो आगे भी ज्वेलरी लाइक ग्रो करने वाली है, तो उसका स्ट्रक्चर बनाने वाले चाहिए, मतलब डिज़ाइनर ऑलवेज नीड रहेगा इंडस्ट्रीज के लिए। तो डेफिनेटली जब मार्केट मूव होगा और ग्रोइंग करेगा तो first of all first need है डिज़ाइनर, क्योंकि उधर से ही काम आगे बढ़ता है। पूरा मैन्युफैक्चरिंग का जो प्रोसेस है स्टार्टिंग स्ट्रक्चर से ही होगा, तो ऑलवेज मार्केट में ये नीड तो रहने वाली है डिज़ाइनर।
कभी आपको ऐसा फील हुआ है आपकी यहाँ तक की जर्नी में कि शायद मुझे थोड़ा सॉफ्टवेयर का स्किल होता as a as a owner और एज अ मैन्युफैक्चरर तो अच्छा होता?
डेफिनेटली मैं किसी को गाइड कर सकता हूँ, एटलीस्ट कहीं कहीं पे इश्यू जो आ रहा है तो एटलीस्ट मैं गाइड कर सकता कि कहाँ पे ये करो तो ये सॉर्ट हो सकता है, बट लेकिन वो चीज़ में मैं कभी
ये बहुत ही अच्छा सवाल पूछा क्यों आपने, क्योंकि मुझे पर्सनली फील होता है कि अगर आप ऑनर है तो आप चाहते हैं कि ये काम मैं बहुत अच्छे तरीके से किसी के पास निकलवाऊँ, तो वो काम का एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए।
हम्म।
मेरे ख्याल से प्रवीण भाई का डायमंड के रिगार्डिंग जो एक्सपीरियंस है ना, ये वहाँ पे बहुत फ़ायदेमंद होता होगा कि अगर कोई बंदा डायमंड को स्टड कर रहा है तो उसको उसकी वैल्यू समझाने में आप बिल्कुल हेल्प कर सकते हैं। प्रवीण भाई, आपका क्या मानना है इस बात को लेके?
यस एग्जैक्टली, क्योंकि जो आर्टिशियन होता है तो उसको बेसिकली उसको स्टड करने का, डायमंड स्टड करने का उतना नॉलेज होता है, लेकिन डायमंड किस वे से स्टड करना चाहिए, उसका टेबल का हाइट कितना चाहिए, टेबल कितना दिखना चाहिए, कितना उसको सेटिंग डाउन करना चाहिए, तो वो मेजोरिटी वो जो हिसाब से सेटिंग किया होता है तो उसका जो लस्टर होता है हंड्रेड परसेंट खिलता है।
हाँ। हम्म।
तो छोटी छोटी चीज़ उसको दिखाना पड़ता है।
हम्म, बिल्कुल। एब्सोल्युटली। तो ये आपका अगर एक्सपीरियंस है तो आप बोल सकते हो, अगर आप नहीं जानते हो तो बट ऑब्वियस आपको ये पता नहीं चलेगा कि फाइनल जो प्रोडक्ट बना है वो क्या है। एब्सोल्युटली।
Darshan भाई, ना अगर किसी startup को कितनी टेक्निकलिटीज़ मालूम होनी चाहिए, मतलब टेक्निकलिटीज़ ये सॉफ्टवेयर स्किल एक डिज़ाइन स्किल हो गया, और क्या-क्या ऐसी चीज़ें रहती है जो थोड़ा टेक्निकल अगर खुद ओनर हो तो उसको कहीं पे दिक्कत ना आए और कहीं पे ठोकर ना लगे?
टेक्निकल चीज़ में फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल the process पूरा कि स्टार्टिंग से लेके Jewellery बनता कैसे डिज़ाइन से लेके नेक्स्ट प्रोसेस वैक्स में जाता है वैक्स से कास्टिंग वगैरह वो इन शॉर्ट में पूरा प्रोसेस मालूम होना चाहिए।
हाँ। प्रोसेस मालूम होना चाहिए। बराबर।
और प्रोसेस से बात भी
और ये वैक्स वगैरह जो मोल्ड वगैरह बनते हैं क्या उसको ये इस डीप लेवल पे होना चाहिए या फिर ऊपर ऊपर से अगर मालूम है तो एम्प्लॉय के पास से हो जाता है?
हाँ हो जाता है लेकिन वो वो देखने के लिए भी स्किल पर्सन आपके पास होना चाहिए अगर आपको नहीं मालूम है तो फिर।
यस यस और अगर ये डिज़ाइनर्स है तो क्या सैलरी से ये ज्वाइन होते हैं? ज्वाइनिंग सैलरी अगर एकदम सर्टिफिकेट लेके आते हैं आपके पास कि मैं अभी अभी सर्टिफाइड हुआ हुआ एज अ डिज़ाइनर ये डिग्री है मेरे पास तो क्या सैलरी से ज्वाइन होते हैं? और टॉप लेवल सैलरी आपने क्या सुनी हुई है अभी तक इंडस्ट्री में कि ये डिज़ाइनर इतना पैसा लेता है महीने का?
ओके फ्रेशर की बात करें तो उसी एक कोर्स टाइम में जो उसको सिखाया गया है और जब प्रैक्टिकल आएगा सी कोई भी चीज़ कोई भी पर्सन डिज़ाइनर कोई आता है तो हमारे लिए फ्रेशर है फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल क्योंकि वो किस सिस्टम में काम करता है फिर हमारे में आएगा वो तो सिस्टम पूरा समझेगा एटलीस्ट दो तीन महीना सिस्टम में जाएगा उसका। तो एटलीस्ट हम स्टार्टिंग में उसका बेस्ड ऑन उन तीन दिन ट्रायल में उसका आइडिया आ जाएगा कितना स्किल पर है उसकी कितना फास्ट वो काम कर रहा है। तो वो हिसाब से बेसिक सैलरी उसकी डिसाइड होती है।
वो भी फिर भी कितना? कुछ कुछ नंबर्स दीजिए हमें।
फिफ्टीन थाउज़ेंड पकड़ लीजिए आप।
अच्छा और आपने टॉप लेवल कितनी सुनी हुई है?
तो ना टॉप लेवल में तो सूरत में एटी टू नाइन्टी थाउज़ेंड के जो फेस वर्क का काम करते हैं तो वहाँ तक भी उसके रहते
सूरत में सूरत। अच्छा। मतलब एक लाख तक पहुँच सकता है।
यस एग्जैक्टली एग्जैक्टली
बराबर।
अगर आपके पास स्किल है तो आप हाँ पैसा कुछ भी ले सकते हैं चार्ज ले सकते हैं।
ओके और ये ये डिज़ाइनर्स रहते हैं तो आपकी खुद की प्राइवेट डिज़ाइंस रहती है मैंने आपके क्लाइंट की डिज़ाइंस रहती है तो ये डिज़ाइन चोरी होने के कोई कभी केसेस या फिर ध्यान रखना पड़ता है ऐसा कुछ? क्योंकि मैंने सुना है कि डिज़ाइन चोरी होते हैं डिज़ाइनर्स थोड़ा गलत करते हैं तो ये कैसे टेकल करते हो?
वो प्राइवेसी आप कैसे मैनेज करना है आपके ऊपर है। क्योंकि
मतलब आप कोई पॉलिसी साइन करवाते हो उसके पास?
पुलिस लाइन हमने उस हिसाब से स्ट्रक्चर किया हुआ है क्योंकि वो नहीं लेके लेके जा सकते। वो हिसाब से हमने ही लाइक काफ़ी सारी प्राइवेसी से वो ऐसे समझ लो कि पेन ड्राइव डिज़ाइन चोरी होने का चांसेस है पेन ड्राइव वाया थ्रू मेल वगैरह कोई भी इन शॉर्ट इंटरनेट थ्रू वो चीज़ हमने ऑलरेडी टेक्निकली पार्ट से ब्लॉक की हुई है what ever चीज़।
हम्म। हम्म।
तो फिर वो नहीं कर पॉसिबल हाँ। फिर भी लेने वाला लेके जा सकता है।
हाँ बट ऑब्वियस अगर वो इंटेंशनली इंटेंशनली अगर वो करना चाहे।
उसका वही थिंग इन हाँ और हिसाब से हमने वो नहीं लगाया कि ऐसा और ना हो करके।
सिस्टम में कितना खर्चा लगता है? ये डिज़ाइन रेंडरिंग वगैरह हाई ग्राफिक सिस्टम्स कंप्यूटर आपने लगाए होंगे तो क्या एवरेज मतलब?
एवरेज आप पकड़ लो तो fifty five to sixty thousand system का है।
एक मशीन। एक मशीन।
एग्जैक्टली अगर आप कोई रेंटिंग सॉफ्टवेयर यूज़ करो तो it will cost around one fifty to two lakh तक जाता है।
ओके। और ऊपर से सर्टिफाइड मतलब लाइसेंस वर्जन सॉफ्टवेयर भी लगते होंगे।
हाँ यस उसका आपको ईयरली रिन्यूअल भी करवाना है तो तो वन डेढ़ लाख समथिंग वो भी आपको पड़ता है।
बराबर।
तो मेरे ख्याल से केयूर हमने बहुत अच्छे से इस बात को समझा कि टेक्निकल पार्ट में कहाँ कहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग में कौन कौन सी रिक्वायरमेंट होती है, स्किल आर्टिसन की कहाँ कहाँ पे क्या रिक्वायरमेंट होती है, उनका सैलरी बेस क्या होता है, अगर आप एक कंपनी startup करना चाहते हैं तो सॉफ्टवेयर का खर्चा कितना आता है, बेसिकली आपकी सिस्टम का खर्चा कितना आता है, and lots of things we already cleared it out.
design चोरी, हम्म,
Design चोरी के बारे में हमने खास देखा कि जिससे ये एक बड़ा क्वेश्चन होता है आज की डेट में, तो आपने बहुत अच्छे से उनको ब्लॉक किया है। टेक्नोलॉजिकली ये एक भी एक साउंड चीज़ है। थोड़ा सा मैक शिफ्ट करते हैं और अपने जो टॉक है उसको लेके जाते हैं थोड़ा ग्लोबली, क्योंकि बड़ा ऑब्वियस हम जानते हैं कि you are one of the largest exporter from the Surat, as I know that कि बहुत सारे एक्सपोर्टर में से आपकी कंपनी एक सबसे बड़े एक्सपोर्टर में से एक है।
Global,
तो बट ऑब्वियस है, इस बात को चालू करने से पहले मेरा एक छोटा सा सवाल आप दोनों को है, आप अपने एक्सपीरियंस से इसको बता सकते हैं कि कोई बंदा अगर इस इंडस्ट्री में शुरुआत करना चाहता है तो आपका क्या मानना है कि मैन्युफैक्चरर बनना ज़रूरी है या ट्रेडिंग के तौर पे भी चालू करे तो इसमें अपॉर्चुनिटीज़ हैं? मैं ये सवाल इसलिए आपको पूछ रहा हूँ क्योंकि आप दोनों का ट्रेडिंग के रिगार्डिंग एक्सपीरियंस रहा है, तो आपको क्या लगता है कि अगर कोई स्मार्ट हो और अगर वो ट्रेडिंग को अच्छे से समझे तो मैन्युफैक्चरर्स बहुत सारे मार्केट में अवेलेबल होते हैं, तो क्या वो इस business के अंदर ट्रेडर्स के तौर पे भी अपने business को एनग्रो कर सकता है बड़े लेवल पे? Pravin भाई आपसे शुरुआत करें।
अच्छा, आपको मेन जो अपना इन हाउस सब मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस होती है तो आप ऑन टाइम पे डिलीवरी दे सकोगे।
हाँ। हाँ।
सेकंड थिंग, अपने हिसाब से डेवलपमेंट कर सकते हैं, न्यू क्रिएशन कर सकते हैं। अगर आप ट्रेडिंग की बात करो तो दो दो चीज़ उधर लैकिंग है।
हम्म। हाँ।
आप डिलीवरी टाइम डिले हो सकता है, पॉसिबिलिटी है, और आपका न्यू डेवलपमेंट न्यू क्रिएशन आपका खुद का नहीं रहेगा।
हम्म। एब्सोल्युटली।
और वर्कमैनशिप में भी फ़र्क आती है।
हम्म।
आपकी खुद की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में जो ज्वेलरी ट्रीट होती है वहाँ पे आपका खुद का फीलिंग होता है, आप उसको वॉच करते हो प्रोसेस में और आप आउटसाइड करवाते हो तो वहाँ पे भी वर्कमैनशिप में उन्नीस बीस का फ़र्क आता है।
हाँ। एब्सोल्युटली। हम्म। एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली।
तो आपको लॉन्ग लास्टिंग कस्टमर के साथ काम करना है, उसमें आगे बढ़ना है, उसको बेस्ट टू बेस्ट सर्विस देना है, ऑन टाइम पे डिलीवरी देना है, वर्कमैनशिप में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, तो आपका खुद का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट होना ज़रूरी है।
हम्म। हम्म। तो तो मैं क्या समझूं, मैं आने वाले टाइम में मैन्युफैक्चरिंग यूनिट चालू करूं? <laughs> बिकॉज यस, आप मुझे इनवाइट कर रहे हैं कि आप भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट चालू करो ना। सी, आपकी आपकी बात एकदम प्रॉपर लेवल पे आपने बताई, जो भी आपका एक्सपीरियंस रहा है उसके हिसाब से।
मर्चेंडाइज।
बट इसको थोड़ा सा ट्विस्ट करके मैं बोलना चाहूँगा कि एज अ मैन्युफैक्चरर आपने मुझे जो बताया उसी के अंदर अगर मैं ये बोलूँ कि मैं आपकी कंपनी के लिए एक ट्रेडर के तौर पे आपसे जुड़ता हूँ, तो जो चीज़ें आपकी एक्सपर्टीज हैं वो सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली मुझे भी मिलने वाली है। तो क्या मैं उस लेवल पे आपके साथ जुड़ के ये कर सकता हूँ कि मैं आपका ट्रेडर बन जाऊँ, मैं ऑर्डर लेके आऊँ और आप मेरे लिए वो ऑर्डर्स टाइम पे डिलीवर करें?
यस एग्जैक्टली, उसमें आप एक कोलोब्रेशन अलायंस कर सकते हो कि आप ट्रेडिंग कर रहे हो तो कोई कंपनी को हायर कर लो, उसके साथ टाइप कर लो, कॉन्ट्रैक्ट कर लो कि मैं आपको हंड्रेड परसेंट ऑर्डर दूँगा और मेरी ज्वेलरी बनाना।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो आप उस उस टाइप करोगे तो वो आपको सर्विस देगा बेस्ट टू बेस्ट।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली
तो आपको खुद का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट डालने की ज़रूरत नहीं रहेगा।
सुपर। तो मैं न्यू एंटरप्रेन्योर को ये बताना बिल्कुल चाहूँगा कि देखिए आज के डेट में ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप मैन्युफैक्चरिंग यूनिट ओपन करें तो ये अपने क्लाइंट्स को सर्विस दे सकते हैं, बट ऑब्वियस आज की डेट में मैन्युफैक्चरर्स मार्केट में बहुत सारे होते हैं, सब में ये स्केल नहीं होता कि वो मैन्युफैक्चरिंग करके उसको स्केल कर पाए, क्योंकि कई बार ये मैंने देखा है कि मैन्युफैक्चरिंग कोई बंदा बहुत अच्छे से कर सकता है लेकिन उसका सेलिंग पावर वो इतना अच्छा नहीं है। तो अगर ऐसे यूनिट्स के साथ अगर न्यू एंटरप्रेन्योर्स जुड़ के अगर मार्केट को डेवलप करते हैं तो मुझे लगता है जो न्यू ट्रेडर पार्टनर है उनका काम होगा नए मार्केट को डेवलप करना और मैन्युफैक्चरर का काम होगा कि उनकी रिक्वायरमेंट को समअप करना। अगर ये दोनों जुड़ते हैं तो विन विन सिचुएशन के मुताबिक एब्सोल्युटली हम ब-, बड़ा काम फ्यूचर में कर सकते हैं। मतलब ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको मैन्युफैक्चरिंग ही करना है। Is that clear? Okay, अब आते हैं थोड़ा आपके Global शिफ्ट की ओर कि आपने local मार्केट से शुरुआत की एंड फिर धीरे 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 करते करते आप export तक गए। अ, जब तक मैं जानता हूँ आज आपकी कंपनी का मोस्ट ऑफ रेवेन्यू जनरेशन ये export से आता है। तो बट ऑब्वियस है कि export का जो आपका शिफ्ट हुआ उसमें आपकी जर्नी क्या रही, पहला ऑर्डर आपको कैसे मिला, पहली बार आपको export में जाने की प्रेरणा कहाँ से मिली और अल्टीमेटली आपने ये मेकशिफ्ट लिया तो उस वक्त आप दोनों के खुद के सोच क्या थे इसके पीछे? Darshan भाई आपसे शुरुआत करें।
ओके, तो export का जर्नी स्टार्ट होने का भी एक रीज़न था।
हम्म।
आ, इंडिया में कोरोना, बट इस पूरे वर्ल्ड में कोरोना था, तो इंडिया में कोरोना आया तो मेनली हमारा जो वर्क था साउथ इंडिया में टोटली बंद था, राइट।
ऑब्वियसली, ऑब्वियसली। हाँ।
तो हमने मार्केट फाइंड किया, इंडिया में बंद है लेकिन अदर countries तो चालू ही है, राइट।
एब्सोल्युटली।
तो हमने एक फोकस किया, चलो ये business तो आगे बढ़ाना ही है, तो डेफिनेटली ऑप्शन के लिए at least we have to start global market, वो तो चालू ही है।
हम्म। हम्म।
तो वो एक गोल लिया कि हाँ विद इन अ वीक या मंथ हमको एक export ऑर्डर तो लेना ही है, कैसे एनी हाउ, क्योंकि वो मार्केट चालू ही है, हम वी आर मैन्युफैक्चरर, तो एटलीस्ट वट एवर उसको कुछ भी चाहिए तो हम बना के दे सकते हैं।
एब्सोल्युटली।
तो हमने अप्रोच करना स्टार्ट किया, तो दिक्कत उसमें काफ़ी सारी वो भी आ रही कि हमारे लिए वो भी अननोन है, वो हमारे लिए अननोन है, तो एक दूसरे पर ट्रस्ट कैसे करें, बिकॉज सभी कोई भी ज्वेलरी से प्रीसिस्टिंग तो मिनिमम उसका वैल्यूएशन कोई फिफ्टी थाउजेंड सिक्सटी थाउजेंड तो रह गए, तो वहाँ पे ट्रस्ट इश्यू रहता है उसके साइड से भी कि हम कितने भी जेन्युइन हो तो एटलीस्ट कोई ऑर्डर देने वाला है वो तो पहले मेक श्योर करेंगे तो काफ़ी सारी दिक्कत पहले वो आई कि आप पहले गुड्स मेरे को यहाँ पे भेज दो then will make the payment.
हम्म। बिल्कुल। हाँ। Yes true.
तो स्टार्टिंग में हमने एक बार वो भी ट्राई कर लिया, एक बार हमने ट्रस्ट करके और काफ़ी सारे जो एग्जिस्ट export कर रहे थे उसकी हमने राय भी ली, तो वो लोगों का क्लियरली बता रहा था कि इस तरह से business फर्स्ट ऑल का सिस्टम नहीं होती है, पर आप जैसे सिस्टम क्रिएट करोगे ऐसा होगा।
हम्म। बिल्कुल।
तो ट्राई फर्स्ट ट्राई आप वही रखो प्रायोरिटी के एडवांस पेमेंट हो, बाद में आप गुड्स भेजे, बिकॉज आप सेफ साइड रहो। सी कोई हमारे पर ट्रस्ट करता है definitely they will do the payment.
हम्म।
तो हमने फर्स्ट शिपमेंट ऐसे किया था और उसने भी एडवांस दिए थे, they trust on us definitely.
हम्म।
तो आ, फिर हमने भी उसको गुड्स यहाँ पे ऑन टाइम भेजा और दे विल सेटिस्फाइड. तो उससे हमारी जर्नी स्टार्ट हुई पूरी।
हम्म।
तो करीब करीब कोरोना के टाइम पे ही हमारा export का business स्टार्ट किया।
मतलब पहला जो शिपमेंट था उसका इनवॉइस साइज़ क्या था Darshan भाई?
इनवॉइस साइज की बात करूँ तो I think three thousand dollar का था।
अच्छा, मतलब थ्री थाउजेंड डॉलर से शुरुआत की और आज ये मेरे ख्याल से हाँ one one point five lakh dollar के भी कंसाइनमेंट आप भेजते होंगे obviously because they have done it earlier.
थ्री थाउजेंड डॉलर, ढाई लाख रुपए। hmm
Pravin भाई, थोड़ा आपकी ओर से भी जानना चाहेंगे कि ये मेक शिफ्ट के दौरान आपका एक्सपीरियंस क्या रहा और उसके बाद ये एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली
मतलब ये लोग local टू Global गए हैं, ये मैसेज एक क्लियर यहाँ पे होता है, डायरेक्टली Global से शुरू नहीं किया था। हम्म।
एब्सोल्युटली local से एक अपॉर्चुनिटी देखी और फिर Global शिफ्ट किया। Pravin भाई?
अच्छा, जब हमने globally पहले शिपमेंट किया तो काफ़ी हमारे में हैप्पीनेस था कि हम Global मार्केट में एंटर हुए और ऑर्डर आने का स्टार्ट हुआ।
हम्म। हम्म।
तो हमारी जो एक्साइटमेंट थी और हमको जो वहाँ से एनर्जी मिलती थी वो काफ़ी डिफरेंट थी और हमने उसमें <laughs> यस, उसमें फोकस और किया कि हम बेस्ट टू बेस्ट कैसे सर्विस प्रोवाइड करें, डिजाइनिंग लेवल, क्योंकि वो टाइमिंग का इशू था स्टार्टिंग में हमको लगता था, क्योंकि वहाँ पे यहाँ पे नाइट होती तो वहाँ पे दिन होता था।
हम्म। हम्म एब्सोल्युटली डॉलर आ रहा था ना, डॉलर। हम्म। हाँ।
तो कम्युनिकेशन में हमने स्टार्टिंग में वो गैप कम किया, हमको रात को उसको स्पॉट पे उसको रिप्लाई देते थे, उसको कुछ भी आंसर होता है तो रिप्लाई तुरंत देते थे।
हम्म। That's very important.
यस, और हमने सर्विस में भी काफ़ी स्पीड रखा। उस टाइम उसका डिमांडिंग ज़्यादा था फास्ट सर्विस, तो हमने फास्ट सर्विस के लिए उसको हंड्रेड परसेंट उसको बेस्ट टू बेस्ट कैसे फास्ट सर्विस देगा, तो हमने उसको वहाँ पे ज़्यादा फोकस किया।
Hmm.
तो क्लाइंट को हमारे साथ ट्रस्ट बैठ गया।
Absolutely absolutely. Hmm.
तो वही जो तीन साल से हमारे साथ क्लाइंट जुड़े, तीन साल पहले जुड़े थे, आज भी वही क्लाइंट हमको बेस्ट टू बेस्ट ऑर्डर दे रहे हैं मैक्सिमम।
Super.
मतलब वहाँ पे कुछ नेटवर्क अर्लियर था या फिर आपने अपने हिसाब से मार्केटिंग और बायर फाइंडिंग शुरू किया था?
नहीं, पहले तो नहीं, नथिंग।
कुछ रेफरल मिला था ऑर्डर या फिर
हमने कोरोना के बाद हमने ही स्टार्ट किया था, कौन कौन मतलब इन शॉर्ट शोरूम से उसको अप्रोच करना स्टार्ट किया कि वी आर manufacturer.
वहाँ पे यूएस में?
एग्जैक्टली कि आपको क्या नीड है एज ऑफ नाउ, वो हम फुलफिल करते हैं।
तो उसने अपडेट किया कि हाँ फ़िलहाल मेरे को ये सब रिक्वायरमेंट है, तो हमने वो डिज़ाइनिंग करके अपडेट किया। फिर ट्रस्ट, मैं आपको बोला ऑर्डर तो कंफर्म करना है, लेकिन वे है या तो एडवांस पेमेंट करो या तो पहले आप गुड्स भेजो। तो उसने हमसे ट्रस्ट करके फर्स्ट जो एडवांस किया था six hundred dollar, six forty two dollar मुझे याद है तब तक सिक्स डॉलर उसने एडवांस किया था मुझे।
बराबर।
हाँ, देन मैं मेक श्योर हो गया पेमेंट तो मिलते हैं, मतलब एडवांस अगर आप ऑथेंटिक है तो, और आप ऑथेंटिक हो तो सामने वाला आपको ऑथेंटिक ही मिलेगा।
अच्छा, वो एडवांस पे। अरे
मैं
बीस परसेंट एडवांस मतलब लिया था अराउंड।
एंड तो जब गुड्स रहने के रेडी होने के बाद हमने फोटो पे पिक्चर भी की, लाइक प्रोसेस हमने पूरा बताया कि आप आपने जो एडवांस दिए उसके अगेंस्ट में ये तो प्रोसेस हो रहा है, तो they can trust on.
हम्म।
मैं ऑडियंस को यहाँ पे बताना चाहूँगा कि actually myself Amit Mulani और मैं export डिपार्टमेंट के तौर से GoDiam के साथ जुड़ा हुआ हूँ और but obvious we are fetching a lots of order throughout the world for the GoDiam and उस बेस पे हम लोग काम करते हैं। ये जर्नी के दौरान जो हमारा ढाई साल का एक्सपीरियंस आपके साथ रहा है, बिल्कुल मैं यहाँ पे वो शेयर करना चाहूँगा, बिकॉज मैं मर्चेंडाइज एक्सपोर्टर के तौर पे पिछले दस साल से काम कर रहा हूँ और मैंने बहुत सारे मैन्युफैक्चरर से काम किया है, बट जो रिस्पॉन्स आपकी ओर से मुझे मिला है या तो मेरी टीम को मिला है, ये डेफिनेटली कुछ अलग है। तो तीन चार चीज़ें जो मैंने ऑब्जर्व की है, मैं यहाँ पे वो क्लैरिफाई करना चाहूँगा, because but obvious as a manufacturer किसी मर्चेंडाइज को बट ऑब्वियस ये बहुत ज़रूरत होती है कि मैन्युफैक्चरर की तौर पे या तो मैन्युफैक्चरर की ओर से उनको ये त्वरित रिस्पॉन्स मिले। सबसे पहली बात कि कोई भी कस्टमर की नीड के मुताबिक जब भी किसी डिज़ाइन को देना हो तो but obvious we are getting this design within a one और वन एंड हाफ डे। ये सबसे पहला अप्रोच होता है जहाँ पे कस्टमर ये बोलता है कि सर मुझे आप ये दिखाओ कि मेरे हाथ में प्रोडक्ट क्या आएगा, और यस विजुअलाइजेशन, और ये जो आप लोग हमें प्रोवाइड करते हैं इनसे कस्टमर बहुत हैप्पी होता है। सेकेंड नंबर पे मान लो कि पार्टी ऑर्डर देने के लिए रेडी होती है, तो ऑर्डर देने के बाद अल्टीमेटली उनकी हर एक प्रोसेस के pictures time to time deliver होते हैं।
हम्म।
जब उसका, हाँ बिल्कुल, जब उसका वी कैन से वैक्स होता है तो वैक्स निकलता है तो उसका भी फोटो आता है, वैक्स के बाद वो जब रफ निकलता है तो उसका फोटो आता है, जब डायमंड सेट हो जाता है तो उसका फोटो आता है, एंड फिनिश प्रोडक्ट आता है तो उसका भी फोटो आता है।
ट्रांसपेरेंसी।
तो इससे क्या होता है कि कस्टमर को ना ये, ये रियलाइजेशन फील होता है कि भाई मेरा प्रोडक्ट बन रहा है, और ये फीलिंग कुछ अलग होता है।
हम्म।
लाइक आप, आप डायरेक्ट डिलीवर करो वो अलग है, आप उसको प्रोसेस के साथ डिलीवर करो वो अलग है। तीसरे नंबर में जो मैंने ऑब्जर्व किया है वो ये है कि कोई भी प्रोडक्ट जब भी डिज़ाइन के तौर पे तैयार हो जाता है और अगर कस्टमर बोलता है कि मुझे इसके अंदर कुछ इस तरह के चेंजेस करवाने हैं, और अगर मैं इनको बोलता हूँ तो इनकी ओर से कभी मुझे मना नहीं किया गया है।
कस्टमाइजेशन। हम्म।
एब्सोल्युटली, ऑर्डर चाहे जितना भी छोटा हो इससे मतलब नहीं है। If you are giving the orders of two hundred dollar only, then also they are saying that Happily with with smiling faces that yes we will do that. So इससे क्या होता है कि आज जो आपका 200 डॉलर का कस्टमर है, ये कल आपको 2000 डॉलर, 20000 डॉलर, 2 लाख डॉलर का ऑर्डर देगा।
हम्म।
And that's what the very important thing. So जो भी न्यू एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको ये समझने की ज़रूरत है कि आप छोटे ऑर्डर से शुरुआत करें और ये बड़े ऑर्डर्स को लेके जाता है। डायरेक्टली कोई आपको दो लाख डॉलर का ऑर्डर नहीं देता। And the fourth and very important thing is that कि कभी भी हमारे बीच में जो भी business हुआ है उसके अंदर हंड्रेड परसेंट ट्रांसपेरेंसी रही है।
हम्म।
कभी ऐसा नहीं हुआ है कि मुझे ना पता हो कि कौन सी प्रोडक्ट का परचेज कैसे हुआ।
मतलब मर्चेंडाइज और मैन्युफैक्चरर के बीच में ट्रांसपेरेंसी।
यस, हमारे बीच में, लाइक like मेरे और गोडायम के बीच में कि भाई कोई भी प्रोडक्ट का परचेज हुआ हो तो वो कितने में हुआ है, गोल्ड का वैल्यू क्या है, डायमंड का वैल्यू क्या है, जिससे मुझे पता चलता है कि प्रोडक्ट एक्चुअल में कितने में बना है, इसके अंदर क्या प्रॉफिट मार्जिन है।
हम्म।
तो ये एक बात भी बहुत ज़रूरी होती है कि एक मर्चेंडाइज अगर काम आगे करना चाहता है तो उसको क्लैरिटी चाहिए, और अगर एक मैन्युफैक्चरर ये क्लैरिटी उनको देना तो मर्चेंडाइज खुल के काम कर सकता है। तो ये मैंने फील किया है कि जब इनकी कंपनी की ओर से मुझे ये सपोर्ट मिलता है तब जाके मैं इसको बड़ा business के तौर पे देख सकता हूँ ना, बिकॉज अगर मुझे यहीं पे ध्यान रखना पड़ेगा मैन्युफैक्चरिंग के अंदर तो मैं क्लाइंट कैसे ढूंढ पाऊंगा।
तो सर मुझे ये समझाइए।
और आ, एक एक छोटी सी बात मैं केयर ख़त्म करूँगा, I am so sorry, but last but not least जो उनकी टर्म्स एंड पॉलिसी है कि कोई भी इंटरनेशनल business के अंदर ऑर्डर लेते हो ना आप, तो उसमें हंड्रेड परसेंट एडवांस पे काम करो। And I personally like it. मैं मानता हूं कि कस्टमर आपको हंड्रेड परसेंट एडवांस अगर देने के लिए पहली बार में रेडी होता है तो ये लंबे टाइम तक आपके साथ जुड़ेगा भी और आपको हंड्रेड परसेंट एडवांस के साथ ही काम करवाएगा।
हम्म।
और क्यों दे हम उसको पर्टिकुलरली विदाउट एडवांस कोई भी प्रोडक्ट, क्योंकि क्रेडिट पे माल देना मेरे ख्याल से बराबर नहीं है।
क्रेडिट पे।
जब आप उनको माल दे रहे हो तो उसका पैसा लेना चाहिए। मुझे लगता है कि ये प्रैक्टिस को अगर हम पहले से एनरोल करते हैं business में, business के अंदर, तो ये लॉन्ग टर्म के लिए जाता है। So definitely lots of things I have personally learn from you guys, and definitely ये ब्रॉडकास्ट पॉडकास्ट से बहुत सारे लोगों को भी ये समझ में आएगा कि export में एंटर हो रहे हो तो कुछ बेसिक्स को आप कीप करके चलो।
तो मुझे कंफ्यूजन ये हो रहा था कि आप गोडाइम के साथ एज अ मर्चेंडाइज एक्सपोर्टर जुड़े हो, ठीक है, आप हंड्रेड परसेंट पेमेंट लेते हो बायर के पास से, तो आप खुद भी तो मैं एज अ इंडिविजुअल एक्सपोर्टर बन सकते थे।
एब्सोल्युटली यस। हाँ। हम्म।
तो डिफरेंस क्या है एज अ मर्चेंडाइज मैन्युफैक्चरर्स के साथ जुड़ने का या फिर एज अ इंडिविजुअल काम करने का? आप तो उनको जॉब वर्क पे भी काम करवा सकते थे, वो लोग तो वैसे भी आपको करके देते हैं।
बहुत ही ब्यूटीफुल क्वेश्चन पूछा है केयूर आपने। मैं इसको थोड़ा ना एलाबोरेट करना चाहूँगा। देखिए, अगर मैं एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली देखिए, अगर मैं इंडिविजुअल एक मर्चेंडाइज के तौर पे काम करूं जहां पे मैं मार्केट से प्रोडक्ट को उठाऊं मेरी मेरी रिक्वायरमेंट के हिसाब से और मैं कस्टमर को दूं, देखिए, मैं अनसर्टेनिटी फील करता हूँ।
बेनिफिट्स क्या रहते हैं वो बताइए, दोनों के बीच में डिफरेंस।
ये काम मैंने शुरुआत में किया हुआ है। तो क्या होता है कि मान लो कि मेरे क्लाइंट की कोई एक नीड है, मैं ये नीड को लेके मार्केट में जाता हूँ, मेरे पास सामने पचास मैन्युफैक्चरर्स हैं, मैं अलग अलग लोगों को ये बताता हूँ, कोई मुझे बोलता है कि सर इसके लिए दो दिन का टाइम लगेगा, कोई मुझको बोलता है तीन दिन का, कोई बोलता है सर अभी के अभी देता हूँ।
हम्म।
पर आप बिलीव करिए मुझ पे कि जब आप अलग अलग लोगों से इस प्रोडक्ट को लेके जाते हैं ना, सो आपको जो रिवर्ट आंसर मिलते हैं उस आंसर पे आपको पर्टिकुलर प्रोडक्ट की डिज़ाइन या प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग ख़त्म नहीं होता है, या तो उस टाइम पे वो कंप्लीट नहीं होता है। उस सर्टेन पॉइंट पे मुझे ये फील हुआ कि मुझे कुछ ऐसे मैन्युफैक्चरर को कनेक्ट करना चाहिए अगर मैं मर्चेंडाइज काम करना चाहता हूँ सक्सेसफुली।
हम्म।
मैं नहीं मानता हूँ कि स्पेसिफिकली मैन्युफैक्चरिंग करे तो ही आप सफल हो सकते हैं, क्योंकि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस दस साल से मर्चेंडाइज का रहा है और मेरे ये एक्सपीरियंस के मुताबिक मैं ये मानता हूँ एक अच्छे मैन्युफैक्चरर को अगर आप कनेक्ट करें, अगर उनके साथ लॉन्ग टर्म आप कंडीशंस को फुलफिल करें, अगर आप ट्रांसपेरेंसी के साथ उनके साथ बातचीत कर ले, तो एक प्रॉपर लेवल पे ये कोलाब्रेशन लॉन्ग टर्म business को लेके जाता है। फायदे के बारे में आपने मुझे पूछा है तो मैं डेफिनेटली ये दो तीन चीज़ें मैं क्लियर कर, करना चाहूँगा इधर। सबसे बड़ा पहला फ़ायदा तो ये होता है कि कोई भी प्रोडक्ट का कोई भी रिक्वायरमेंट जब आता है तो हम लोग जनरली ये प्रैक्टिस फॉलो करते हैं कि हम एक ग्रुप बना देते हैं जहां ग्रुप के अंदर मैं हूं, इनकी टीम है और उसके साथ साथ क्लाइंट भी है।
हम्म।
अब मैंने यहाँ पे बोला कि भाई ये जो प्रोडक्ट है ये क्लाइंट का है और उनको ये रिक्वायरमेंट है। मुझे ये प्रोडक्ट उस ग्रुप के अंदर इंट्रोड्यूस करने के बाद कभी भी उसके ऊपर ध्यान देने की जरूरत नहीं होती। नाउ कम्युनिकेशन जो है ये Darshan भाई की और Pravin भाई की Team करती है। अब मेरा काम क्या है मर्चेंडाइज के तौर पे बायर को ढूंढना। भाई साहब मेरा ये काम है, मैं वो करूँ ना, मेरा मैन्युफैक्चरिंग का काम नहीं है, मैं उसमें ध्यान क्यों दूँ।
हम्म।
और इसी बात को इन लोगों ने इतना सर्टेन किया है कि मैं क्लाइंट की रिक्वायरमेंट को लेके ग्रुप में डाल देता हूं। अब क्लाइंट का पूरा कम्युनिकेशन इनके साथ बनता है, ये पूरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है, उनको माल मिल जाता है। मैं क्लाइंट को पूछता हूँ are you happy with that, client बोलता है अरे बहुत मजा आ गया। और बट ऑब्वियस मुझे ऐसे ही मैन्युफैक्चरर चाहिए थे जो रियल टाइम पे हमें डिलीवर करे।
हम्म।
तो मर्चेंडाइज के मर्चेंडाइज एक्सपोर्टर के तौर पे अगर आप काम चालू करना चाहते हैं तो इन that case मुझे ये लगता है कि मैन्युफैक्चरर एक्सपोर्टर के साथ बैठ के आप चीज़ों को ना क्लैरिफाई ज़रूर करें। अगर आपकी क्लैरिटी मैन्युफैक्चरर के साथ हो जाती है ना तो आपको फ्यूचर में कभी दिक्कत नहीं आने वाली है, क्योंकि ये Darshan भाई और Pravin भाई के साथ मैं पिछले ढाई साल से काम कर रहा हूँ। आज तक तकरीबन तकरीबन हम लोगों ने 20 से 22 ऑर्डर एग्जीक्यूट किए हैं, लेकिन एक भी जगह पे कभी भी मैंने इनकी Team की ओर से कोई भी तरह का आ, मतलब हिंड्रेंस नहीं देखा है।
हम्म।
और जब ये हिंड्रेंस आपको नहीं मिलता ना तो एज अ मर्चेंडाइज आप खुल के काम कर सकते हैं।
हम्म।
और ये म्यूचुअल बेनिफिट है। केयूर मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए मर्चेंडाइज एक्सपोर्टर के तौर पे मैं ऑर्डर लेके आता हूँ, मुझे तो बेनिफिट मिलता ही है, पर उसके साथ साथ इनकी कंपनी को भी बेनिफिट ये मिलता है कि उनके पास जितने अपने ऑर्डर्स हैं उन ऑर्डर्स के अंदर ऑटोमेटिकली बढ़ोतरी होती है।
हम्म।
अब उनके लिए मैं एक मर्चेंडाइज एक्सपोर्टर हूँ, बट ऐसे अगर मेरे जैसे पांच मर्चेंडाइज वो रखे तो आप समझ सकते हैं कि उनका प्रोडक्शन जो है वो पांच गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा।
हम्म।
तो मर्चेंडाइज के तौर पे मेरा काम एक ही है, मैं मार्केट को चेक करूं, उसकी डिज़ाइन रिक्वायरमेंट को चेक करूं और मैं ये देखूं कि भाई मैं उनको बेस्ट सर्विस कैसे दे सकता हूं।
हम्म।
अगर मैं ये काम इनकी मदद से कर सकता हूं तो मुझे लगता है इंडिया का export ऑटोमेटिकली बहुत अच्छे लेवल पे ग्रो होगा। एंड मर्चेंडाइज एक्सपोर्टर के तौर पे जब तक मर्चेंडाइज मैन्युफैक्चरर से नहीं जुड़ेंगे ना, तब तक जिस लेवल का हमें ग्रोथ चाहिए ना, ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हर कोई चीज मैन्युफैक्चरर अकेले नहीं कर सकता।
Darshan भाई, क्या थॉट प्रोसेस रहता है बी टू बी मैन्युफैक्चरर का आपकी तरह कि वो खुद से बायर ढूंढे फॉरेन में या फिर अमित सर की तरह मर्चेंडाइज एक्सपोर्टर एक्सपीरियंसड हो उससे जुड़ जाए? क्या फर्स्ट अप्रोच क्या होना चाहिए अगर यहाँ पे, क्योंकि काफ़ी सारे बी टू बी मैन्युफैक्चरर्स हैं जो export में जाना चाहते हैं, खुद से करना चाहिए या किसी को हायर कर, किसी के साथ कोलेब्रेशन कर लेना चाहिए?
बिल्कुल
वो आपके ऊपर भी डिपेंड करता है। सी आपके पास ऑप्शंस नहीं है, आप मैन्युफैक्चर लेके बैठे हैं, ठीक है, और आपको ये अपॉर्चुनिटी मिल रहा है कि they have the market already और रिसर्च किया हुआ है और आपको ग्रोइंग करना है फास्टली, तो डेफिनेटली ऐसा कोई क्लैरिटी करके कॉलअप्स करके आप जुड़ सकते हैं।
अमित भाई कॉल ऑप्शन क्या रहते हैं फाइनेंशियली?
मर्चेंडाइज और बी टू बी मैन्युफैक्चरर के बीच में ऐसे क्या क्या ऑप्शंस रहते हैं फाइनेंशियली?
देखिए, आपके पास तीन या तीन ऑप्शन से आप आगे बढ़ सकते हैं। अगर आप मर्चेंडाइज एक्सपोर्टर चालू करना चाहते हैं तो सबसे पहला तो ये कि अगर आप इंडिविजुअल मर्चेंडाइज एक्सपोर्टर के तौर पे ये सोच रहे हैं कि मैं प्रोडक्ट को मार्केट से परचेज करूं और उसको बेचूं, तो आपके पास फाइनेंस होना चाहिए।
हम्म
Like when we are talking about the precious metals, but obviously it required a lots of finance. मान लो कि मेरे को चालू करना है पचास डायमंड रिंग से, पचास ईयर रिंग से एंड पचास और कोई प्रोडक्ट आप ले लीजिए उनके साथ, जैसे ब्रेसलेट हो गया, तो इनके डिज़ाइंस मैं लोकल मार्केट से परचेज करूंगा, उसको मैं अपने पोर्टफोलियो में बताऊंगा एंड फिर मेरा बायर मेरे से परचेज करेगा, तब जाके मैं उनको सेल करूंगा।
हम्म
ये पहला अप्रोच है जहाँ पे आपको कोलाब करने में कोई ज़्यादा मगजमारी नहीं है, आप सिंपल डिज़ाइंस उठाओ और उसको बेचो। बट ये इतना ईजी टास्क नहीं है because आपके पास जो डिज़ाइंस है बट ऑब्वियस आपके क्लाइंट की रिक्वायरमेंट अलग हो सकती है उससे। सेकेंड नंबर पे आता है कि आप अपने मैन्युफैक्चरर के साथ जब डील करते हैं तो ऐसे केस में आप उनको ये बोले कि आपका जो लैंडिंग कॉस्ट हो उसके हिसाब से अपना प्रॉफिट मार्जिन चढ़ा के आप मुझे प्रोडक्ट दे दीजिए।
नाउ मेरा आंसर आ रहा है, अब बताइए।
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली एंड फिर मैं अपने लेवल पे प्रोडक्ट का प्राइस जो है वो तय करूंगा और मेरे मार्केट में बेचूंगा।
हाँ वो बताइए।
एग्जाम्पल मान लो कि मेरा एक ऑस्ट्रेलिया का क्लाइंट है, वो मुझे बोलता है कि सर आ, मुझे ये रिंग बनाना है। मैंने Darshan भाई को पूछा, Darshan भाई ने मुझे बोला कि सर ये रिंग तीन सौ डॉलर में बनेगा।
हम्म।
अब तीन सौ डॉलर में Darshan भाई का प्रॉफिट है, यस, अब मुझे ये रिंग बेचना है आगे, मैं क्लाइंट को बोलता हूँ sir it is worth of five hundred dollar.
अच्छा।
Client बोलता है सर ये मेरे को महंगा पड़ रहा है, मैं उनको बोलूँगा साढ़े चार सौ डॉलर। सी तीन सौ डॉलर के ऊपर जो भी प्राइसिंग है वो मैं तय करता हूँ, ये मेरा प्रॉफिट है।
हम्म।
So but obvious in that case अगर मुझे इंडिविजुअली मेरा प्रॉफिट सेट करना हो तो भी मैं कर सकता हूँ, बट उसके लिए मुझे इनसे परचेज करना पड़ेगा एज अ बायर जो उनकी प्राइस है उनसे। अब इनके साथ नेगोशिएशन मैं कैसे करूंगा, ये मेरा खुद का टर्मिनोलॉजी है।
बराबर।
सो बट ऑब्वियस ये भी एक बेटर ऑप्शन है, आप उसको चूज कर सकते हैं।
ये एक ऑप्शन हुआ। हम्म।
एब्सोल्युटली। थर्ड ऑप्शन ये है कि मैं Darshan भाई के साथ इस तरह से जुड़ूं कि Darshan भाई आप मुझे लैंडिंग कॉस्ट पे प्रोडक्ट दो, आप जो लैंडिंग कॉस्ट पे मुझे प्रोडक्ट देंगे उनके ऊपर हम मार्जिन जो है उसको तय करके फिर बायर को देंगे। अब मान लो कि Darshan भाई ने मुझे टू हंड्रेड डॉलर का लैंडिंग कॉस्ट दिया है,
लैंडिंग मतलब आपको मैन्युफैक्चरिंग खर्चा खर्चा।
मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट, खर्चा, खर्चा मेरा इन हाउस जो खर्चा हुआ है वो पूरा बनने के बाद उसमें सारा खर्चा आ गया, उसमें खाली प्रोडक्ट का नहीं बट मेकिंग का भी खर्चा आ गया।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म,
अब मान लो कि ये दो सौ डॉलर में प्रोडक्ट बन रहा है तो दो सौ डॉलर के ऊपर मुझे क्लाइंट को क्या प्राइस देना चाहिए। अब मैं मर्चेंडाइज हूँ, मैन्युफैक्चरर है। अब हमारा जो डील है वो ऐसे है कि भाई जितना भी प्रॉफिट होगा उसका फिफ्टी परसेंट आपका, फिफ्टी परसेंट मेरा। तो मैं अकेला नहीं हूँ ये तय करने के लिए कि इतने में बेचना चाहिए, मुझे उनसे भी पूछना पड़ेगा कि सर कितने में बेचे।
बराबर। हम्म।
मान लो कि बायर को हमने दिया फोर हंड्रेड डॉलर, बायर बोलता है कि सर मुझे नहीं पोसा रहा है, मुझे थ्री हंड्रेड डॉलर तक जाना है।
हम्म।
अगर मान लीजिए कि GoDiam और मैं दोनों म्यूचुअली इस बात पे कंसेंट लेते हैं कि थ्री हंड्रेड डॉलर में मुझे बेचना चाहिए तो मैं ये प्रोडक्ट को बेचूंगा।
हम्म।
अगर GoDiam मुझे कंसेंट नहीं देता तो मैं ये प्रोडक्ट को नहीं बेचूंगा, because they are the partner of fifty percent.
Hmm.
So जो भी प्रॉफिट आ रहा है उनको आप यहाँ पे इस तरह से शेयर कर सकते हैं। और मुझे ये लगता है कि ये मॉडल सबसे वायबल मॉडल है अगर आपका मैन्युफैक्चरर आपको लैंडिंग प्राइस देने के लिए रेडी हो।
हम्म।
इंडिया में मैंने ये देखा है, ये एक बड़ा दिक्कत है। लैंडिंग प्राइस देने से उनको ये लगता है कि भाई हमारा प्राइस उनको पता चल जाएगा, मोनोपोली पता, पर मुझे नहीं लगता है ये कोई बड़ा we can say, we can say risk वाला काम है।
ट्रांसपेरेंसी चला मोनोपोली चला जाएगा हाँ।
सी मेरा ये मानना है तुम्हारे पास फिफ्टी मैन्युफैक्चरर्स है, तुम सबको जाके अपना स्ट्रेटेजी दिखाओ, तो अगर तुम्हारा स्ट्रेटेजी क्लियर है एज अ मर्चेंडाइज तो कोई ना कोई तो तुमके तुम्हारे साथ जुड़ेगा।
हम्म।
क्योंकि तो देखो सबका फैक्ट्री नहीं चलता है, मैन्युफैक्चरिंग सब करते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि सब सेल करते हैं। बहुत सारे मार्केट में हम देखते हैं लोग बंद भी कर देते हैं। डेडिकेशन जिनके पास है, जिनके पास कुछ नया करने की मतलब ताकत है या तो जो नया सोचने की ताकत रखते हैं, वो अपने business को ग्रो करते हैं। सो, ऐसे केस में मर्चेंडाइजर के तौर पे जब बंदा किसी के साथ जुड़ने के लिए तैयार होता है ना, तो manufacturers are always ready for that.
Hmm.
But ऐसे जब आप किसी के साथ जुड़ते हैं तो ट्रांसपेरेंसी के साथ अगर जुड़े तो ये थर्ड वाला जो मैंने ऑप्शन बताया जहाँ पे आप फिफ्टी फिफ्टी परसेंट पार्टनरशिप शेयर करते हैं, ये एक सबसे वायबल मॉडल है। क्योंकि आपको भी ये पता चलेगा कि भाई साहब मेरे को कोई भी जगह पे मतलब वैल्यू ऐड करके प्रोडक्ट नहीं मिल रहा है, मैं जो भी ले रहा हूँ वो लैंडिंग प्राइस में ले रहा हूँ और मैं जो क्लाइंट को बेच रहा हूँ उसके अंदर जो मुझे प्रॉफिट मिल रहा है वो ट्रांसपेरेंट है।
हम्म।
एक दूसरी बात मुझे यहाँ पे याद है, मैं आपको ये भी बताऊँ, देखिए लैंडिंग प्राइस में प्रोडक्ट मिलने से क्या होता है, आपका जो क्लाइंट है ना उसको अल्टीमेट बेनिफिट होता है।
हम्म।
बिकॉज अगर मान लीजिए कि गोडायम मुझे कोई प्रोडक्ट देता है और उसके ऊपर अपना प्रॉफिट चढ़ा के देता है, मैं मार्केट में जब ये प्रोडक्ट बेचने के लिए जाऊंगा ना तो बड़ा ऑब्वियस उनके प्रॉफिट के साथ में अपना प्रॉफिट ऐड करूंगा तो भाई साहब उसको महंगा ही पड़ने वाला है।
महंगा पड़ेगा। हम्म।
तो क्लाइंट मुझे सीधा बोलेगा अरे सर ये प्रोडक्ट तो मेरे को इतने में ऑलरेडी मिल रहा है, तो मैं अपने मैन्युफैक्चरर को कैसे बताऊं कि भाई साहब ये तो इतने प्राइस में मांग रहे हैं, यहाँ पे गेम बैठेगा ही नहीं।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे केस में क्या होगा ना, तो मैन्युफैक्चरर का काम बन रहा है ना मेरा काम बन रहा है। तो मैं पहले से बोल देता हूँ कि भाई देखो लॉन्ग टर्म और सस्टेनेबल business में जाना है तो हम लोग इस बात पे मतलब बात को तय करके चले कि लैंडिंग प्राइस के ऊपर हम अपना म्यूचुअल प्रॉफिट जो है ना वो तय करके आगे बढ़ेंगे।
हम्म।
और इसी बात को ध्यान में रखते हुए आ, मैं ये बोल सकता हूँ कि गोडाम के साथ हमारा जो ये कोलैब हुआ ये इसी बात से हुआ जो हमने थर्ड नंबर का ऑप्शन लिया, और हम आज बहुत स्मूथली और बहुत अच्छे से रन कर रहे हैं। और ये ताली एक हाथ से नहीं बजती, हमारी ओर से हम क्लाइंट को लेके आते हैं तो उनकी ओर से उनको अप्रोच करना, उनको रेगुलर बेस पे अपडेट करना, चीज़ों को रेगुलर बेस पे उनके पास पहुंचाना, स्मूथली प्रोडक्ट को उनके हाथ में डिलीवर करना, ये सारी चीज़ें भी कमेंडेबली हाँ काम करती है मैन्युफैक्चरर की ओर से।
ट्रांसपेरेंसी, आप जिस मॉडल से जुड़े हो आप लोग वो काफ़ी ट्रांसपेरेंट मॉडल है।
हाँ
नहीं तो क्या चीज़ रहती है कि बायर भी एक दूसरे को टच नहीं करवा देते, मतलब उसको पता चल जाएगा कि कौन बायर है, डायरेक्ट हो जाएगा।
एब्सोल्युटली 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 केयूर,
लेकिन ये मॉडल है ना, ये काफ़ी ट्रांसपेरेंट है। आप ग्रुप बना लेते हो, सबको पता है सामने कौन है फॉरेन में, उसको पता है मैन्युफैक्चरिंग कौन कर रहा है, ओनर्स वहाँ पे कौन है, मर्चेंडाइज कौन है।
this is
So very transparent model, बायर छुपा के रखते हैं।
ये आपने बहुत ही अच्छी बात बोली केयूर, मैं बिल्कुल बोलना चाहूंगा। देखिए देखिए मेरा बायर है पर मैंने कभी छुपाया नहीं है गोडायम से।
हम्म।
मेरा कोई भी बायर हो तो उनको पता है कौन बायर है, उसका एड्रेस क्या है, सब कुछ। पर गोडायम ने आज तक कभी उनको डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं किया है। अगर मान लो उनका उनका ऑर्डर आया भी तो वो हमारे ओर से ही आता है।
वो एथिक्स, business एथिक्स।
अगर उन्होंने डायरेक्ट इनको कांटेक्ट किया तो भी वो यही बोलेंगे कि सर अमित भाई is a correspondence person, please आप उनसे बात करें।
हम्म।
That's what the collaboration we really required in India. अगर मैन्युफैक्चरर और मर्चेंडाइज अपने खुले दिल से बात करके जुड़ते हैं ना, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटीज अपने सामने खड़ी है जेम्स एंड ज्वेलरी सेक्टर के अंदर, और, और बहुत बड़ा काम कर सकते
वही ना, डर निकल जाता है ना मर्चेंडाइज को भी, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगती है बाहर ढूंढने में, उसको कन्विंस करने में वगैरह, और उसको डर रहता है कि ये लोग डायरेक्ट हो जाएंगे मुझे,
और उसमें दोनों साइड पे ट्रांसपेरेंसी और ऑथेंटिसिटी मेन
क्योंकि इनका काम तो सिर्फ आपको कनेक्ट करवाना था।
लास्टिंग काम करने के लिए हम इकट्ठे हुए हैं।
तो मर्चेंडाइज एक्सपोर्टर मैं बिल्कुल बोलना चाहूंगा, we have the lots of opportunity guys.
था।
Don't think that कि भाई आप अगर खाली मैन्युफैक्चरिंग करते तो भी फायदा है। आप प्रॉपर मर्चेंडाइज बनो, अपनी स्किल को डेवलप करो, अपने अपने अंदर ये अगर बर्निंग डिजायर है कि मैं अपनी प्रोडक्ट जो मैन्युफैक्चरर से मुझे मिल रही है उसको मैं दुनिया के कोई भी कोने में पहुंचा सकता हूं, तो डेफिनेटली बिलीव करें मैन्युफैक्चरर आपसे ट्रांसपेरेंटली जुड़ेगा।
हम्म।
वो भी चाहते हैं अपना business बढ़ाने के लिए, एंड ये एब्सोल्युटली एक ऐसा कोलैबोरेशन होगा जो लाइफ लॉन्ग आपको बहुत सारा आपकी जर्नी के दौरान प्रॉफिट मार्जिन भी देगा।
और business एथिक्स के साथ।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली।
<laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं टारगेट मार्केट की ओर। Darshan भाई ये बताइए, आपकी जो प्रोडक्ट है, शायद आप कुछ नीश कैटेगरी में काम करते हैं, आप कुछ कुछ ऐसी ज्वेलरी बनाते हैं जो किसी स्पेसिफिक कंट्री में चलती है और स्पेसिफिक पीपल को टच होता है। तो क्या चीज़ है ये टारगेट मार्केट? आपने कैसे अपना टारगेट मार्केट सेट किया हुआ है? क्या आपका फोकस वहीं पे है? क्या आप उसी ज्वेलरी में आगे बढ़ना चाहते हो जो आप बना रहे हो? और आप क्या बना रहे हो वो भी बताइए।
ओके, एज ऑफ now हमने target we are specialised in customise jewellery. आप आपका जो भी कस्टमाइज करना है, कुछ भी पिक्चर है, आपको उसमें कुछ भी कस्टमाइजेशन करना है, वो हमारा स्पेशलिस्ट है। सो एज ऑफ नाउ जो हम टारगेट कर रहे हैं तो यूएस में मेजरली कर रहे हैं।
या बट यूएस में भी देखिए ज्वेलरी कैटेगरी बहुत रहती है, मेंस, विमेंस, हिप हॉप वगैरह काफ़ी कुछ चीज़ें रहती है। तो आपका एक्सपर्टीज कुछ ऐसा है या फिर आप ऑल ओवर को भी ऑर्डर मिले हो सकता है ऐसा ऐसे आप
यस, कस्टमाइज ज्वेलरी में hip hop as of now हम जो कर रहे हैं मोस्टली हिप हॉप ज्वेलरी में ज़्यादा और क्लाइंट पॉइंट यस मेजर
मतलब मेजोरिटी आपका हिप हॉप मैन्युफैक्चरिंग बराबर।
तो उन्होंने ये नीश पकड़ा हुआ है हिप हॉप। बाकी अगर क्लाइंट ऑर्डर कुछ भी है तो ये फ्लेक्सिबल है, मतलब कोई भी क्लाइंट ऑर्डर है तो ये काम करने के लिए रेडी है। बट हिप हॉप इनका नीश एरिया है जहाँ पे उनकी क्लैरिटी बहुत अच्छी है। अगर आप उनके ऑर्नामेंट्स देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि क्लाइंट जो एग्जैक्टली चाहता है वो ये डिलीवर कर सकते हैं। So but obvious client repeatable client के तौर पे उनके पास बार बार आता है।
तो वही क्लाइंट उसकी अदर कोई भी चीज़ है, नीड है, तो डेफिनेटली हमको कन्वर्ट करेगा। तो स्टार्टिंग हमारा कस्टमाइज करने का रीज़न ही हुआ है तो उसकी एग्जैक्ट नीड है उन पहले फुलफिल करें and we can go for further.
Absolutely. तो हम लोग बात कर रहे थे export की रिगार्डिंग, और export प्रोसेस के अंदर एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, it is about the shipping and logistic. तो डेफिनेटली uh, मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है पिछले दस सालों का, इसके हिसाब से तो मैं क्लियरली बोल सकता हूँ कि जिस तरह से आज हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हुआ है और जिस तरह से इंडियन गवर्नमेंट ने पोर्ट और एयरपोर्ट्स को विकसित किया है, आज की डेट में शिपिंग या लॉजिस्टिक इंडिया से इतना डिफिकल्ट नहीं है। मेरा एक रिसर्च ये भी बोलता है कि वर्ल्ड के अंदर जो लॉजिस्टिक होता है या तो लॉजिस्टिक जो सप्लाई चेन है उसमें इंडिया की स्मूथनेस के हिसाब से हम एटीन नंबर पे हैं, 237 वर्ल्ड के अलग अलग countries है उसमें। पर मेरा ये experience regarding to the general product रहा है। ये मैं आपसे पूछना चाहूँगा स्पेसिफिकली जेम्स एंड ज्वेलरी में कि Darshan भाई आपको क्या लगता है कि आज से पाँच सात दस साल पहले और आज की डेट में शिपिंग एंड लॉजिस्टिक के अंदर जो फ़र्क आया है वो कैसा है और ये कितना स्मूथ है आपके एक्सपीरियंस के हिसाब से?
ओके, पहले की बात करें तो शिपिंग लाइक सबसे पहले दिक्कत होती है, सब कोई थिंक करता है कि export होता है, पहले मन में वही क्वेश्चन आता है भेजे कैसे। तो थिंग इज वहाँ पे मैं क्लियर करना चाहूँगा, शिपमेंट करना इतना कोई डिफिकल्ट नहीं है। जो डिफिकल्टीज थी वो पहले काफ़ी सारी थी, तो इंडस्ट्रीज ने मिल के वो काफ़ी सारे और गवर्नमेंट के सपोर्ट के साथ वो सॉर्ट कर दी है। और अभी आप शिपमेंट करोगे तो there is I think no any issues. आप कस्टम हाउस में सबमिट करिए, बिल्स वगैरह अपडेट करिए तो ईजिली हो जाती है, लाइक कोई हर्डल्स नहीं है उसमें।
मतलब इजी टू प्रोसेस है, कोई मगजमारी नहीं है।
एग्जैक्टली
अगर कोई भी बंदा export करना चाहता है जेम्स एंड ज्वेलरी तो आराम से कर सकता है।
कर सकता है, फील फ्री कर।
मतलब अभी तक कोई ऐसे हर्डल आई है आपका शिपमेंट फंसा हो, यहाँ से वहाँ पे फंसा हो?
कोई चीज़ ऐसा डिले हुआ और काफ़ी चार्जेस लग चुके हो,
ऐसा कुछ हुआ है?
एग्जैक्टली काफ़ी टाइम वो लोग import करते हैं। अदर सपोज हमने यूएस में शिपमेंट किया है, export किया है, तो दे आर importing, राइट।
हाँ। हम्म।
तो कभी वो स्कैनिंग में जाता है तो उसको कुछ क्लैरिटी चाहिए, बिकॉज आपने मेंशन किया इनवॉइस में ये प्रोडक्ट्स है नंबर ऑफ पीसेस, तो काफ़ी टाइम उसको क्लैरिटी भेजे तो दे आर स्टॉपिंग कि मुझे एग्जैक्ट इसका वैल्यूएशन बताइए और इसमें एग्जैक्ट क्या चीज़ है उसका मुझे बाइफर्केशन दी,
हम्म।
मतलब अपना कस्टम्स?
या उन लोग का import कस्टम।
Import customer.
अच्छा।
हम्म।
तो वो क्लैरिटी करने के लिए हम का लाइक जो भी चीज़ें उसके बाइफर्केट करना पड़ेगा और डिटेल्स लाइक क्या वैल्यूएशन से हमने सेंड किया, इसलिए आप सेटिस्फाइड।
हम्म।
तो अभी तक ऐसा कोई सिचुएशन नहीं हुआ कि उसने लॉन्ग टाइम से स्टॉप किया हो, नो, उस पर they are satisfied mean they release a shift.
कोई कोई इशू नहीं है। तो न्यू एंटरप्रेन्योर्स को ये बताए कि भाई साहब ऐसा कुछ है नहीं, अगर आपने मार्केट से ऐसा कुछ सुना हो तो please don't believe on them, because यहाँ पे हम बात कर रहे हैं रियल टाइम बिजनेसमैन से जो कि बहुत सालों से export के अंदर काम कर रहे हैं।
हाँ, अभी इजी हो चुका है।
So definitely this is the smooth process.
Darshan भाई, ट्रेड फेयर और एग्जीबिशंस के बारे में बात करना चाहूँगा। काफ़ी मैंने सुना इंटरनेशनल ट्रैवल किया हुआ है, काफ़ी ट्रेड फेयर अटेंड किए हुए और पार्टिसिपेट में भी का, काफ़ी किया हुआ है। तो
Even GoDiam has the office in US. Yeah, absolutely.
हाँ, ये मुझे नहीं पता था।
Yes.
<laughs> तो आ, कितना ज़रूरी रहता है एक एक्सपोर्टर को, क्या इंपॉर्टेंस रहती है ट्रेड फेयर की, विजिट करना चाहिए या पार्टिसिपेशन भी करना चाहिए वगैरह, इंटरनेशनली या नेशनली?
ओके, अभी आप Globally बात करें export की तो डेफिनेटली आपका प्रेजेंस कस्टमर्स में और न्यू कस्टमर अप्रोच करना है तो प्रेजेंस के लिए देयर इज ऑप्शन कि एग्जीबिशन हो रहा है।
मतलब वो पैसा वसूल होता है ना अगर आप पार्टिसिपेट करते हो या फिर आप ट्रैवल करते हो यहाँ से,
तो एग्जैक्टली अभी आप ऐसे थिंक करेंगे कि एग्जीबिट करके मैं सेम टाइम पे पैसा वसूल करेंगे, दैट इज नॉट पॉसिबल।
हाँ।
थोड़ा लॉन्ग टर्म
हाँ, एग्जिट आप फ्यूचर क्या सोचिए, अभी कोई एग्जीबिट आप कर रहे हैं और आपको दो तीन कस्टमर कोई न्यू मिले तो आप कैसे उसको ट्रीट करते हैं वो आप थोड़ा गोल रखें तो डेफिनेटली वो पैसा वसूल की बात है।
हाँ।
लेकिन आप एक्सपेक्ट करते हैं कि मैं एग्जीबिटर के हिसाब से एग्जीबिट करूँ और मुझे वो जो पैसा जो भी खर्चा लगा है वो इमीडिएटली, हाँ नहीं इमीडिएटली।
तुरंत
और, और कोई भी पांच क्लाइंट आपसे जुड़े हो तो डेफिनेटली एक साल दो साल इन शॉर्ट लॉन्ग टर्म काम करेंगे तो
देखो एग्जीबिशन में Darshan बनेगा, दो तीन से जुड़ोगे ना पैसा वसूल होगा लॉन्ग टाइम में।
Absolutely, absolutely,
Yes.
<laughs> इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है पैसा वसूल करने में, वो पार्टिसिपेशन का।
absolutely.
तो ऐसा एक्सपेक्टेशन मत रखिए जाइए कि मैं एग्जीबिट किया है तो फिर मेरा पैसा वसूल होना ही चाहिए।
<laughs>
तुरंत ही होगा ऐसा नहीं है, बिल्कुल।
लेकिन लॉन्ग टर्म में होता है।
नए कॉन्टेक्ट्स मिलते हैं, नए बायर जुड़ते हैं।
डेफिनेटली होगा।
Right right right.
अच्छा, एक सवाल केयूर आपने मुझे पूछा था ना, मतलब ये जनरल सवाल आपने पूछा था मार्केट के बारे में, पर इसका आंसर मैं करना चाहूँगा बिल्कुल। देखिए, जेम्स एंड ज्वेलरी सेक्टर के अगर आप ओवरऑल पिक्चर को देखें ब्रॉडर एस्पेक्ट से, दुनिया के अंदर जितना जेम्स एंड ज्वेलरी import होता है उनमें से इंडिया का export ओनली 4.3% है। और इसका सीधा मतलब ये हुआ 95.6% मार्केट आज की डेट में इंडिया के लिए ओपन है। अब ये समझो कि 95.6 परसेंट का मतलब हुआ कि हमने ऑलमोस्ट कुछ टच किया ही नहीं है।
हम्म।
अगर मार्केट के तौर पे और डेटा एनालिसिस को हम चेक करें तो इंडिया का जेम्स एंड ज्वेलरी का फिगर 2022-23 फाइनेंशियल ईयर में था तीन लाख छः हज़ार करोड़ का। और ये तीन लाख छः हज़ार करोड़ में से हमने export जितने countries को किया था उसमें से आप मेरे फिगर को सुनिएगा 80 percent export top 20 country में था। और बाकी का जो 20 परसेंट export है वो बाकी के 120 कंट्री में।
हम्म।
और उसमें भी ज़्यादातर export हमारा जो हुआ था वो जेम स्टोन या डायमंड्स का था। ज्वेलरी अगर आप देखें 95 प्रतिशत ज्वेलरी जो है ना वो हम मात्र टॉप 15 countries में ही export करते हैं। बॉस, ज्वेलरी ऐसा सेगमेंट है जो दुनिया के हर कोई कोने में चलता है। अगर अपन उसको रिप्रेजेंट करें ना प्रॉपरली तो world is a very huge market. और मुझे लगता है जो आपने Darshan भाई को ये सवाल पूछा था ट्रेड फेयर के बारे में, ये सबसे बड़ा पिन पॉइंट है यहाँ पे कि हम वर्ल्ड वाइड ट्रेड फेयर को फोकस करें, वहाँ पे जाए, अपनी प्रोडक्ट को दिखाए। Definitely you will get the orders on the spot inside the international trade fairs also.
hmm. Darshan भाई, आप जब इंटरनेशनली पार्टिसिपेट करते हो तो चाइनीज़ एक्सपोर्टर्स का कितना दबदबा रहता है वहाँ पे उन ट्रेड फेयर्स में? और अगर आप विजिट भी करने जाते हो, चलिए आपने पार्टिसिपेट नहीं किया, तो तब चाइनीज़ लोग का कितना वहाँ पे एज ए विजिटर भी दबदबा रहता है? और आप कौन से countries में सबसे अच्छा ट्रेड फेयर आपको लगा अभी तक?
रिसेंटली हमने मायामी में किया था एक से भी, तो यूएस में जो मेनली शो होता है लास वेगस में, ज्वेलरी का ट्रेड फेयर उधर ही होता है। लाइक
It is JCK.
एंड हांगकांग में भी होता है, वो काफ़ी बड़ा शो है, स्पेशली ज्वेलरी फील्ड के लिए।
हाँ,
तो आप जैसे बता रहे चाइनीज़ का, तो चाइनीज़ का दबदबा ऐसा हमने सुनने में ऐसा लगता था कि हाँ ऐसा बहुत दबदबा है ये वो, लेकिन अमित सर ने जैसे क्लियर किया कि वेजिस वगैरह, हमारे मन में पहले क्या थिंकिंग थी कि चाइनीज़ मतलब बहुत सस्ता, लाइक दे रहे हैं ये अच्छे चीपेस्ट क्राफ्टमैनशिप दे देते और बेटर फिनिशिंग वगैरह, वो रियलिटी नहीं है। क्योंकि वेजिस ही जो आपने बताया डबल है, तो हाउ कैसे थे। और इंडिया से ऐसी डायमंड ज्वेलरी परचेस मतलब 98 डायमंड्स इंडिया में पॉलिश तो हाउ पॉसिबल प्रैक्टिकली आप देखो तो पॉसिबल ही नहीं है।
एब्सोल्युटली पॉसिबल नहीं।
ये सब हमारा थ्रॉट आउट प्रोसेस है। हाँ डेफिनेटली उसके क्राफ्ट बल्क में मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, उसके लिए कॉस्ट डाउन कर रहे हैं वो, and because they are supplying world wide.
Yes, that's the
जैसे आपने बताया कि हम पूरे पंद्रह कंट्री में ही दे रहे हैं, तो रिमेनिंग जो है तो वो चाइना दे रहा है और उसके पास मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है, तो वो हम बढ़ा दे तो we can cover the market.
हाँ, ऑटोमेटिकली हम, हाँ ऑटोमेटिक हम दुनिया के बहुत सारे
तो कोर डिफरेंस क्या है sir Amit sir Chinese manufacturing में और इंडियन मैन्युफैक्चरिंग में?
देखिए, मेनली जो फोकसेबल एरिया है ना वो मल्टीप्लिकेशन इनटू द मैन्युफैक्चरिंग ये सबसे कोर डिफरेंस है। मैं एक आपको एग्जांपल से बताता हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा। अपना एक कारीगर जिनको आप मशीन पे लगाओ जो आठ घंटे में तुमको पचास पीस प्रोडक्शन करके देता है, एग्जाम्पल के तौर पे मशीन प्रोडक्ट्स की बात मैं कर रहा हूँ, हैंडमेड की नहीं, ये पूरा डिफरेंट एरिया है। हैंडमेड में चाइनीज़ है ही नहीं, आप ये पकड़ के चलो, हैंडमेड में चाइनीज़ है ही नहीं।
हाँ।
हैंडमेड जो इंडिया बनाता है वो दुनिया में कहीं पे नहीं बनता। सो हम उसकी बात छोड़ देते हैं, हम बात कर रहे हैं मशीन की। तो जो आठ घंटे में इंडिया के अंदर जो मशीन से एक कारीगर पचास पीस निकालता है ना, वहीं पे चाइना की इफिशियंसी ये 200 पीस की है।
हम्म।
आप क्लियरली समझो। और यहाँ पे डिफरेंस आता है। अब मान लो कि मैं आठ घंटे में पचास पीस निकालूं और उसको बेच के प्रॉफिट लूँ, और आठ घंटे में मैं दो सौ पीस निकालूं उसको बेच में बेच के मैं प्रॉफिट लूँ। अगर मैं पचास पीस निकालूंगा ना तो मेरा फोकस यही होगा कि मैं उसमें ज़्यादा प्रॉफिट लूँ ताकि मेरा टोटल जो प्रॉफिट है वो बढ़े।
हम्म। हम्म।
पर अगर मेरे 200 पीसेस है तो मैं पर पीस अगर प्रॉफिट कम भी लूँगा तो मेरा टोटल प्रॉफिट तो ज़्यादा ही बढ़ने वाला है। That's what the difference mainly with the Chinese manufacturing and Indian. But ये बहुत दूर की बात नहीं है कि और आने वाले टाइम में आ, मुझे लगता है पाँच या सात सालों में हमारी इफिशियंसी भी उस लेवल पे बढ़ेगी और हम पर्टिकुलरली आज के जो वेज है उसी के अंदर आने वाले टाइम में मल्टीपल मैन्युफैक्चरिंग में आएंगे तो चाइना को ईजिली बीट कर पाएंगे।
हम्म। चलिए आगे बढ़ते हैं। सर मैं एस का फुल फॉर्म थोड़ा बताइए और एस होता क्या है ये बताइए।
या एब्सोल्युटली। एस मतलब स्पेशल इकोनॉमिक जोन। इंडिया के अंदर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये कुछ लैंड एरियाज बनाए हुए हैं जहाँ पे अगर आप अपना मैन्युफैक्चरिंग यूनिट डालते हैं तो you have to keep this in mind that कि एस में बनाई हुई एक भी प्रोडक्ट को आप लोकल मार्केट में बेच नहीं सकते, आपको उसे export करना पड़ता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन इसीलिए तैयार किए जाते हैं ताकि कोई अगर हंड्रेड परसेंट export को देखता है ना तो वो स्पेशल इकोनॉमिक जोन में आता है।
स्पेशली
और इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि अगर आप एस में हैं तो आप कोई भी प्रोडक्ट को import करें तो उसके ऊपर ड्यूटी नहीं भरना होता। सो, इसमें हमारे फील्ड में सबसे बड़ा जो दिक्कत है वो है गोल्ड। अगर मान लो आप लोकल मार्केट से गोल्ड को प्रोक्योर करते हैं तो आपकी एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, but if you are in the S तो आप डायमंड या तो गोल्ड बाहर के कोई भी कंट्री से import कर सकते हो without duty and without any hindrances.
हम्म।
तो अगर आपका मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी के साथ export कैपेसिटी है तो definitely you to go with the S
हम्म। So मतलब प्रेशियस मेटल में सिल्वर प्लेटिनियम गोल्ड भी import कर सकते हो और उसको मैन्युफैक्चरिंग करके ज्वेलरी बना के export कर सकते हो अगर आप एस एरिया में हो तो।
कुछ भी लाओ आप, बिल्कुल बिल्कुल एब्सोल्युटली।
ओके ओके ओके। और आपका एस यूनिट कौन से साल में ऐसे आपने स्थापित किया था एस एरिया में?
हमने टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी में किया।
अच्छा।
2020 में Pravin भाई एस के अंदर जब यूनिट आपने स्थापित किया तो ऐसे केस में आपने इनिशियल फेज पे क्या चैलेंजेस फेस की थी अगर कोई है तो? एंड दूसरी बात ये थी कि एस में यूनिट स्थापित करने के बाद आपका एक्सपीरियंस क्या रहा?
अच्छा, तो जो इनिशियल स्टेज पे हमको थोड़ा डॉक्यूमेंटेशन में थोड़ा दिक्कत आ रही थी कि वहाँ पे जो गवर्नमेंट से ज़्यादा काम लेना देना होता है, कस्टम से ज़्यादा प्रोक्योरमेंट रहता है सब, तो उस टाइम डॉक्यूमेंटेशन में थोड़ा हमको दिक्कत आ रही थी, लेकिन डे टू डे हमने स्टार्ट किया तो वो रूटीन में आ गया, तो उसको स्मूथली चल रहा है।
हाँ। हम्म। हम्म।
जो हम डीटीआई से export करते हैं और एस से करते हैं, तो S Z is best और fastest export service.
हम्म। Absolutely absolutely, क्योंकि कस्टम उनका खुद का है, प्रोडक्ट को आप import इजीली कर सकते हैं ना, ज़्यादा कोई कॉम्प्लायंसेस है और वही से क्लियर हो जाता है।
और वहीं से क्लियर हो जाता है ना प्रोडक्ट। मैंने सुना है काफ़ी एक अच्छे रेप्यूटेड मैन्युफैक्चरर से जो वॉचेस में काम करते हैं कि एस एरिया में सूरत में कोई ऐसा मैन्युफैक्चरर है जिसका बहुत दबदबा है और वो बायर्स की डेटा वगैरह में मैसअप करता है। जब आपका शिपमेंट तो एस में ही क्लियर होने वाला है तो एस अथॉरिटी के पास ही होगा आपका डेटा वगैरह कि कहाँ जा रहा है शिपमेंट, कौन डिलीवर कर रहा है। तो क्या चीज़ है वो, मतलब ऐसा होता है, पॉसिबल है या फिर, क्योंकि मैंने जिससे बात सुनी है वो काफ़ी रेप्यूटेड है और मुझे लगता है उसकी बात में ऐसा ही दम नहीं होगा, फिर भी बताया होगा, कुछ तो होगा।
ऐसी पॉसिबिलिटी तो है आप जैसे बता रहे हो। और अपार्ट फ्रॉम दैट ऐसे मार्केट में काफ़ी सारे एजेंसीज है तो आपको डेटा प्रोवाइड करती है।
हम्म।
So that is not big deal.
तो डेटा मतलब यहीं से निकलता होगा, ऐसी ऐसी जगह से, अथॉरिटीज़ में से।
Exactly. तो कस्टमर ने आपने सर्विस दिया है, बेटर रिलेशन है, I don't think so कि वो कभी इश्यू आएगा।
देखो यहाँ पे ना सर्विस और ट्रांसपेरेंसी का बहुत बड़ा रोल है।
एग्जैक्टली।
अगर आप आप सर्विस आपका अच्छा है, कस्टमर रिलेशन अच्छा है, तो चाहे बायर को और दस लोग भी क्यों ना टेप करे, वो मुश्किल हाँ।
बिल्कुल बिल्कुल, नहीं जाएगा आपके हाथ से।
और आपने हाथ से ज़्यादा से थिंकिंग बेटर, इतना बड़ा ह्यूज मार्केट है।
अच्छा, Absolutely absolutely.
You can't think about that.
थोड़ा विजन बड़ा रखना चाहिए।
और एक बात मैं यहाँ पे ये ऐड भी करना चाहूँगा, देखिए जनरली क्या होता है एज एन एक्सपोर्टर, Darshan भाई, Pravin भाई, हम ये सोचते हैं कि मुझे एक जेन्युइन बायर चाहिए, मुझे एक जेन्युइन बायर चाहिए, मुझे एक जेन्युइन बायर चाहिए, पर बंदा ये नहीं सोचता है ना कि भाई साहब एक जेन्युइन बायर को भी तो जेन्युइन सप्लायर चाहिए।
Yes exactly.
आप आप अपने आप को पहले जेन्युइनली बताओ तो सही, पहले आप अपने आप को उस लेवल पे रिप्रेजेंट तो करो। अगर आप जेन्युइन सप्लायर के तौर पे उनके साथ business करेंगे, मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ बायर कभी आपको छोड़ेगा नहीं, कभी नहीं छोड़ेगा, चाहे उसको कितना भी ल्यूक्रेटिव ऑफर क्यों ना मिले। उसको पता है कि ये बंदा जिस प्रोसेस से काम करता है, एब्सोल्युटली इसके अलावा अगर किसी से काम किया और मैं फंस गया ना तो मेरा लॉस है, और अगर किया भी उसने ऐसा तो घूम के तुम्हारे पास ही वापस आएगा, ये पक्की बात है अगर आपकी एथिकल प्रैक्टिस है।
हम्म।
तो वो सब आप माइंड में मत रखिए।
नहीं होता है, मेरा ये मानना होता है, आपने
एग्जैक्टली।
नहीं होता है, होता है, होता है।
होता है।
मैं बता रहा एजेंसीज भी होती है उसके लिए स्पेशली आपको डेटा प्रोवाइड।
तो लोगों को ये
इसका सॉल्यूशन एक ही है ना, सर्विस अच्छा दो अगले बंदे से ज़्यादा, तो वही चीज़ है।
हाँ बिल्कुल, आप बिल्कुल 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 बिल्कुल,
Darshan भाई, आपने ई कॉमर्स export कभी ट्राई किया है एज अ मैन्युफैक्चरर हो? क्योंकि बहुत बड़ा सेगमेंट है ई कॉमर्स export, globally आप export कर सकते हो बी टू सी में, तो आपने कभी चांस लिया है उसमें?
एग्जाम नाउ तो हमने बी टू बी के ऊपर फोकस है तो कभी ट्राई किया नहीं, लेकिन आपने जैसे बताया मार्केट बी टू सी का भी, तो we will try in future. नहीं
क्योंकि एक डेटा के मुताबिक ये माना जा रहा है कि आने वाले 10 सालों के अंदर इंडिया से बी टू सी मार्केट जो है वो बहुत बड़े पैमाने पे डेवलप होगा, बिकॉज गवर्नमेंट पॉलिसीज। मैं आपको बताऊँ कि F T P दो हज़ार तेईस, फॉरेन ट्रेड पॉलिसी 2023 में गवर्नमेंट ने ई कॉमर्स export को बढ़ावा देने के लिए बहुत सारी स्कीम्स लॉन्च की है और जिसमें खास तौर पे डाक निर्यात केंद्र को उन्होंने डेवलप किया है। अगले आने वाले सालों में ऐसी सिस्टम हो जाएगी कि आप कोई गांव के अंदर भी बैठे हो, आपका अगर ज्वेलरी पार्सल है, आप डाक निर्यात केंद्र में नज़दीक से नज़दीक अपना पार्सल डाल दो, ये डेस्टिनेशन में पहुंच जाएगा। जैसे आज की डेट में China post and US post service दे रहा है। सो गवर्नमेंट इस इसी विजन से आगे बढ़ रही है कि हम इजीली अपनी ज्वेलरी को दुनिया के कोई भी कोने में पहुंचा पाए। बट मुझे लगता है कि स्पेसिफिकली इसमें जो कुछ कुछ we can say drawback है, जैसे कि अल्टीमेटली रिटर्न का पार्सल आना एंड दूसरी बात जो रिटर्न आ रहा है उसमें ऑथेंटिक वापस आना, ये एक बड़ा क्वेश्चन है। मेरे ख्याल से अगर इसको कहीं ना कहीं ध्यान में रख के सॉल्व किया जाए तो e commerce will be the better, e commerce has the better future in in gems and jewellery sector.
और ई कॉमर्स इंडिया में भी काफ़ी हाँ मुश्किल है e commerce jewellery online sell करना, क्योंकि माइंडसेट लोगों के अभी तक रिटेल शॉप्स से जुड़े हुए हैं, लेकिन शिफ्ट हो रहा है धीरे धीरे मार्केट।
Absolutely.
इंडिया में भी काफ़ी ब्रांड्स नई बन रही है और काफ़ी मैन्युफैक्चरर्स है जो मैं जानता हूँ जो ब्रांड बनाने में लगे दो तीन साल में काफ़ी सक्सेसफुल है।
अभी तक के टॉक के दौरान हमने बहुत सारी बातें की एंड बहुत सारे डिफरेंट जो सवाल थे उसके ऊपर हमको क्लैरिटी मिली।
विजन
लास्ट हम इस पॉडकास्ट को लेके जा रहे हैं कुछ लास्ट सवाल के साथ, जिसमें एक मुझे आपका विजन जानना है कि आप क्या सोचते हैं अपनी कंपनी के बारे में, आपके क्या गोल्स हैं। लाइक आपने मुझे बताया कि आपका अभी जो लास्ट ईयर का टर्नओवर था वो अराउंड 25 करोड़ के आजू बाजू था। What you are seeing in the future, like अब आप सूरत से हो, आपके पास डायमंड बुर्स है, आपके पास आने वाले टाइम में बुलेट ट्रेन होंगी, बट ऑब्वियस अब तो आपके पास इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी है, तो क्या विजन है आपका?
मेट्रो
आपके पास मेट्रो है, न्यू लाइन अप मेट्रो बुर्ज को जुड़ती है, एब्सोल्युटली।
जो आई और बुर्स को जोड़ती है, और
तो फास्ट कम्युनिकेशन होगा, आपके इंटरनेशनल क्लाइंट्स यहाँ पे आएंगे, आप इंटरनेशनली ट्रैवल कर पाएंगे। आप क्या सोचते हैं? दोनों का व्यू मैं जानना चाहूंगा, आपका आपका फ्यूचर प्लान क्या है?
हमें दस साल तक का विजन बताइए, शायद आपने अगर देखा हो।
एब्सोल्युटली।
<laughs>
Pravin भाई।
अच्छा, मेरा जो फ्यूचर है वो काफ़ी ब्राइट लग रहा है मेरे को तो, क्योंकि अभी रिसेंटली मोदी सरकार ने एसडीबी का लॉन्चिंग किया और इंटरनेशनल सूरत को एयरपोर्ट का दर्जा दिया, तो जो कनेक्टिविटी जो इंटरनेशनल के साथ सूरत जुड़ गया डायरेक्टली, शायद मुझे अभी यूएस जाना है तो डायरेक्ट यहाँ से दुबई गया, दुबई से डायरेक्ट यूएस पहुँच गया।
हाँ हाँ, absolutely. Hmm that's yes, that that that's the point.
और हमारा जो टाइम जो कंज्यूम होता था दूसरी जगह पे डिपेंडेंसी रहते वो निकल गई है।
Hmm absolutely.
इंटरनेशनल बायर डायरेक्ट सूरत आता है, वो आप यहाँ पे सूरत में जो डायमंड मैन्युफैक्चरिंग हब है तो उसको भी ऑथेंटिसिटी लगेगा, बायर्स को भी जो बीच में जो ट्रेडर्स रहता था वो निकल जाएगा।
True. Hmm true.
तो काफ़ी फास्ट मूविंग कंपनी इंडस्ट्री में काफ़ी मूव होगा फास्ट है, तो ब्राइट एकदम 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 ब्राइट फ्यूचर है।
Hmm true. Hmm future आप देख रहे हैं।
और मेरा जो अभी अभी तक जितना हमने export किया उसका टेन एक्स पे हम पहुंच जाएंगे।
माय गॉड, मतलब you are targeting 250 crore.
Sir already आप इतना ग्रो करते हो उन 2017-18 में शुरू करके यहाँ तक पहुँचे, ऑलरेडी आप फास्ट ट्रैक पे ही हो।
Absolutely, absolutely. So we are wishing absolutely कि ये 250 करोड़ पर पहुंचे और हम उसमें हमारा शेयर जो है, हमारी ओर से मर्चेंडाइज शेयर, ये मिनिमम 50% हो। So we also want to grow by one and ten, one hundred twenty-five crore. Obviously it will going to be happen, absolutely.
Sir एक लास्ट क्वेश्चन, उसके बाद हम पॉडकास्ट को अंत की तरह ले जाएंगे। नेक्स्ट जनरेशन, अगर आपके, अब तीनों को मैं पूछना चाहता हूँ कि आपने आप business सेटअप कर रहे हो, ऑलरेडी सेट है, क्या आप अपनी नेक्स्ट जनरेशन है उसके लिए कुछ पोजीशन वगैरह सोचा है कि या फिर उसको भी इसमें ही इन्वॉल्व करना सोचा है जब उसकी पढ़ाई ख़त्म हो, या फिर ऑलरेडी आपने पोजीशन सोच के रखी है कि इसको हाँ मैं ये पोजीशन पे लगाऊंगा इंटरनेशनल मार्केटिंग या फिर फॉरेन में ऑफिस करके वहाँ पे उसको सेटल करेंगे वगैरह?
शुरुआत मैं करना चाहूँगा। देखिए एक्चुअली केयूर, इसका जवाब ना बहुत अनसर्टेन है जिस तरह से आज की न्यू जनरेशन है, बट ऑब्वियसली मुझे नहीं लगता कि हम उसको कोर्डन कर पाएंगे कहीं पे भी।
हम्म।
बट मैं बिल्कुल चाहूँगा कि अगर मेरा बच्चा ये चाहता है कि आगे जाके business को एनरोल करे तो एब्सोल्युटली मैं तो चाहूँगा कि वो मैं, मेरे business को एनरोल करे, बिकॉज जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है अगर वो एक्सपीरियंस के बेस पे वो आगे बढ़ेगा तो डेफिनेटली उसके लिए दिक्कतें कम होगी। और मैं डेफिनेटली ये कोशिश भी करूँगा कि आगे इसी इंडस्ट्रीज़ के अंदर मैं उसको आगे लेके जाऊँ, because what I am seeing as a industry, the grandeur future of this industry, absolutely ये उनके लिए भी आने वाले टाइम में ऐसा ही फ्यूचर दिखेगा जो मैं देख रहा हूँ।
ऑब्वियसली देखिए फैमिली business मेंटेन करने और उसमें मास्टरी करने के कोर्सेज आ चुके हैं इंडस्ट्री में, तो अच्छे से अगर उसको वो चीज़ में पढ़ा होगा, हाँ, तो फैमिली business को टेन एक्स कर सकते हैं।
हाँ बिल्कुल, नर्चर किया जाए तो हो सकता है।
आपने टेन एक्स किया वो तो
Darshan भाई आप क्या सोच रहे हैं? आपका तो अभी भी शादी हुआ है। <laughs>
आपने बना न्यू जनरेशन के हिसाब से, लेकिन सी वो हमारी थिंकिंग है, राइट? हम ऐसे बता रहे कि सपोज वो करे तो हमारा business आगे बढ़ा है, लेकिन वो क्या सोच है, सोच रहा है।
हाँ
सी कोई कोई पर्सन है जो उसके थिंकिंग के हिसाब से ऐसे जरूरी नहीं कि आपके डिपेंडिंग पे ही करे, उसका कोई थिंकिंग और हो और कोई इंडस्ट्रीज में आगे भी बढ़ना हो।
एब्सोल्युटली,
सो आई थिंक मैं उसको फ्रीडम देना चाहूँगा मेरे
जितनी बड़ी कंपनियां हैं ना सूरत में डायमंड की, जितने इंटरनेशनल ऑफिसेस है, उनके लड़के बड़े होके वहीं पे सेटल है और वही ऑफिसेस संभाल रहे हैं, इसलिए मैंने आपको
yes is perfect, question is perfect Keyur. But देखो अभी अभी मेरा जो बच्चा है उसकी एज के हिसाब से मैं अगर उनके फ्यूचर को देखूं तो मुझे लगता है इतने सालों में तो इंडिया कितना बदल जाएगा बॉस।
और अपॉर्चुनिटी भी होगी काफी सारी,
हाँ
एक जो जेम्स एंड ज्वेलरी इंडस्ट्री है वो रेप्यूटेड इंडस्ट्री है
नॉट ओनली
हाँ एब्सोल्युटली हाँ यस चांसेस है कि हमारी जो नई पीढ़ी है उसके अंदर आए चांसेस है।
और रिस्पेक्टेड इंडस्ट्री है एनी अदर। तो सब यस।
शांति वाला धंधा है, एसी में बैठ के काम करना है, इंटरनेशनल ऑर्डर्स लेने हैं, तो क्या दिक्कत है भाई, आपको कहीं थोड़ी ना जाना है बाहर।
Thank you so much Darshan भाई एंड Pravin भाई for your time over here. ये पूरे पॉडकास्ट के दौरान हमने बहुत सारे टॉपिक को वी कैन से टच किया। अगर मैं उसको एक बार नैरेट करने की कोशिश करूँ तो उसमें सबसे पहले हमने आपकी जर्नी को देखा, आपकी क्वालिफिकेशन को देखा, आपकी पार्टनरशिप कैसे हुई, कंपनी का फॉर्मेशन जब किया तो आपने कहाँ कहाँ पे ध्यान रखा, आप लोकल मार्केट के अंदर आपके एक्सपीरियंस को कैसे लेके आए, उनके साथ आपने अपने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को कैसे तैयार किया, मैन्युफैक्चरिंग के अंदर आपने बहुत बारीकियों से ये बताया कि आप किस तरह से अपनी प्रोसेस किसको नर्चर करते हैं, आप अपने एम्प्लॉयज़ को कैसे नर्चर करते हैं, आप अपने आर्टिसंस को कैसे बचा के रखते हैं। साथ में आपने ये भी बताया कि आने वाले टाइम में जो भी अपॉर्चुनिटीज़ हमारे सामने खड़ी है उसके लिए आप अपने आप को कैसे तैयार कर रहे हैं। उसके साथ साथ हमने आपके export के विज़न को भी देखा, जिस तरह से आप मर्चेंडाइज के साथ जुड़ के उनके साथ एक लंबा विज़न अपना देख रहे हैं और अपने फ्यूचर को जिस तरह से आप सेट करके आगे बढ़ रहे हैं। मुझे लगता है कि अगर आपकी तरह कोई भी नया एंटरप्रेन्योर सोच के आगे बढ़े तो मुझे लगता है कि डेफिनेटली वो भी सफल हो पाएगा केयूर।
सीख के। हम्म
एंड यस, ये सारी चीज़ें सीख के डेफिनेटली उनको फॉलो करके आ, कोई भी बंदा अपनी लाइफ का आ, जो भी प्लान वो सेट करेगा ना वो एग्जीक्यूट कर पाएगा, ये मेरा मानना है। एंड ऑब्वियसली आने वाले टाइम में भी अगर कभी भी आ, आ, हमें आपका एक्सपीरियंस ज़रूरत पड़ा तो हम और भी पॉडकास्ट आपके साथ करेंगे, कुछ चीज़ों को डिटेल में लेके, ताकि हम अपने आ, जो भी व्यूअर्स हैं उनको ये बता पाए कि अगर आप एक इंडस्ट्रीज़ की ओर बढ़ना चाहते हो या मैन्युफैक्चरिंग की ओर बढ़ना चाहते हो तो आपके बेसिक्स कितने क्लियर होने चाहिए।
ऑब्वियसली ना, टाइम लिमिटेशन की वजह से काफ़ी क्वेश्चंस ऐसे डीप लेवल पे थे जो हम नहीं ले पाए, लेकिन आपने बहुत अच्छी कोशिश की और काफ़ी इन्फॉर्मेशन आप दे चुके हो। So thanks a lot.
Thank you so much once again, thank you so much.